ओके जी, अस्सलाम वालेकुम। हम्म, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम इंशाल्लाह स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना एक पास्ट पेपर स्टार्ट करने जा रहे हैं फॉर दिसंबर 2023 अटेम्प्ट का जो लेटेस्ट पास्ट पेपर है कंसोलिडेटेड कैश फ्लो का। और बच्चे अक्सर डरते भी हैं कैश फ्लो के टॉपिक से, कहते हैं कि यार इस टॉपिक में ये मसला है, वो मसला है, थोड़ा ट्रिकी है, बहुत सारी चीज़ें हैं छोटी छोटी। तो ऑब्जेक्टिव ये होगा कि इस क्लास के थ्रू ये डर ख़त्म किया जाए। ये डर मेजर चीज़ ही डर है और मैंने हमेशा बोलता हूँ और कोई चीज़ नहीं है। तो सबसे पहले आपकी मोटिवेशन के लिए ये हमारी रिसेंट अटैम्प्ट में we have again from the institute Mirchawala institute 12, वैसे तो 13 है, एक पोजीशन अभी इसमें मिसिंग है जो एक आध दिन पहले आई है तो उस पिक्चर में अपडेट नहीं हुई। तो ये 12 पोजीशन वंस अगेन आई है। Now the total position we have is 166, total 166 position हो गई हैं टिल नाउ। तो आप लोग भी इस जर्नी का पार्ट बन सकते हैं इन पोजीशन होल्डर्स की तरह। आप लोग की तरह के ही नॉर्मल बच्चे थे जिन्होंने हमारी गाइडेंस ली प्रॉपर और बच्चों ने मेहनत की और ये आपके सामने है, राइट। तो हम आगे मूव करते हैं अब। अच्छा, ये बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है उसका कंसोलिडेटेड कैश फ्लो का, लेकिन देखो इस सवाल को करने से पहले एक छोटी सी बात बस जहन में ये रख लें, एक बात ये जहन में रख लें कि इसको करने के लिए आपके पास बेसिक कैश फ्लो की नॉलेज चाहिए। नहीं, मेरे कैश फ्लो के लेक्चर्स अगर आपने देखे हुए हैं ना तो ज़्यादा बेहतर है, बहुत अच्छा है अगर आपने मेरे कैश फ्लो के लेक्चर्स देखे हुए हैं। वैसे तो मैं चीज़ें स्लो स्लो करके ही समझाता हूँ सारी चीज़ें, लेकिन अगर वो देखे हुए हैं तो ज़्यादा बेहतर है, राइट, ओके। और फिर मैं जो इसका प्री पॉपुलेटेड वाला एरिया उसके लिए मैं एक्सेल वाले हिस्से पे चले जाऊँगा, राइट। Now Kabilo company is the parent company of the group whose financial year end is 31st December 2000 X5, right? ये अकाउंटिंग पीरियड अपने जहन में रखें, अकाउंटिंग पीरियड अपने जहन में रखें, that is 31st December X5, 31st December X5, right? Now the following exhibits available on the left hand side. आपको पता है आपका पेपर एग्जिबिट्स की फॉर्म में होता है, वैसे मैंने तो उस पेपर की कटिंग करके यहाँ लिख दिया है, right. Exhibits available on the left hand side of the screen provide information. पहली चीज है एक्विजिशन ऑफ ट्रूडोज कंपनी, यानी ड्यूरिंग द ईयर, मेरे प्यारे बच्चों, ड्यूरिंग द ईयर एक चलती हुई कंपनी को हमने खरीदा होगा, सही है। तो नॉर्मली कैश फ्लो के सवाल में, कंसोलिडेटेड कैश फ्लो में, या तो आप एक चलता हुआ बिजनेस खरीदते हो, चलती हुई कंपनी खरीदते हो, या चलती हुई कंपनी बेचते हो, या आप चलती हुई कंपनी खरीदते हो या चलती हुई कंपनी बेचते हो, या चलती हुई कंपनी आप बेचते हो, सही है। तो जब चलती हुई कंपनी खरीदो या बेचो तो सारे बैलेंसेस हिलते हैं। आपके साथ कोई आके मिलेगा तो आपके सारे ग्रुप के बैलेंसेस को हिलाएगा, या आपको छोड़ के भी कोई जाएगा तो आपके ग्रुप के बैलेंसेस को हिलाएगा, आपकी इन्वेंटोरी को हिलाएगा, आपके रिसीवेबल्स को हिलाएगा, आपके पेएबल्स को हिलाएगा, आपकी प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को हिलाएगा, बहुत सारी चीजें हिला सकता है, वो सारी इंफॉर्मेशन वो देगा, सही है। तो इस बार आपने एक चलता हुआ बिजनेस खरीदा है, बस जहन बना लो, इसके ऊपर बड़ा अच्छा तरीके वाला लेक्चर भी आपको दिया जा चुका है, राइट, ओके।
नाउ एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बजाय डराने के लिए दिया हुआ है, बिल्कुल ही कुछ भी नहीं, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के स्टैंडर्ड अप्लाई नहीं हो रहा, ऐसी ही थोड़ी सी बात है, ठीक है। देन फिर इसने कह रहा है कि कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट का आपको उसने एक्सट्रैक्ट दिए हुए हैं, वो हमें सही करने हैं, वो वही जो प्री पॉपुलेटेड का जो काम है, ठीक है जी। नाउ ये रिक्वायरमेंट्स भी आपके सामने, एडजस्ट रिक्वायरमेंट नंबर वन वही है प्री पॉपुलेटेड वाला जो एक्सेल वाला काम है, स्प्रेडशीट वाला काम है वो है। रिक्वायरमेंट नंबर टू और three, to be very honest यार पुराने पुराने इसने तैयार पुराना काम दे दिया है, यानी अगर कोई इज्जत से पास पेपर करके गया है ना, जो हम बोलते हैं किट, आराम से वो ये रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट नंबर टू और थ्री तो ऐसे ही कर सकता है, जनरल है बिल्कुल, राइट। यानी टेन और सिक्स सोलह मार्क्स तो यार पूरे जनरल इसने दिए हैं जो पुराने दिए हैं, राइट, ओके। नाउ अब यहाँ से गेम शुरू करते हैं जो इसने एक्विजिशन की है। बहरहाल ये जो अब, अब जो चीज़ मैंने आपके सामने टाइप करके लिखी हुई है, असल में ये एक एग्जिबिट था, असल में ये एक एग्जिबिट था। बिल्कुल एनर्जी से बैठो, बिल्कुल एनर्जी से बैठो, इस यकीन से कि क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से समझ जाओगे, स्पेशल बेहतरीन तरीके से समझ जाओगे, right, okay. Now Cabello company acquired 80% of the 100,000 ordinary shares on 30th June. देखो ईयर के मिड में, आपने ईयर के मिड में इसको टेक ओवर किया है, सही है। हमारा ईयर थर्टी फर्स्ट दिसंबर एक्स फाइव को एंड हो रहा था, हमारा ईयर थर्टी फर्स्ट दिसंबर एक्स फाइव को एंड हो रहा था, एंड हो रहा था, राइट, ओके। नाउ अब क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि the consideration consisted of a cash payment of 55, ये 55 लिखा है, फाइव पर डॉलर फाइव पर शेयर है, टाइपिस्ट ने थोड़ी सी गलती की, डॉलर फाइव पर शेयर है, सही है, डॉलर फाइव पर शेयर एक्वायर्ड, यानी एक एक शेयर एक्वायर करने के लिए कैश कंसिडरेशन दी है डॉलर फाइव, सही है। अब चलो जल्दी जल्दी अपना दिमाग का कैलकुलेटर यूज करो। एस कंपनी ने, यानी ट्रूडो कंपनी, जो एस कंपनी थी, उसने आज तक हंड्रेड थाउजेंड शेयर इशू किए हुए थे, हमने उसके कितने शेयर खरीदे बेटा, एट्टी परसेंट खरीदे, ये रहे एट्टी परसेंट। तो इसका मतलब हमने एट्टी थाउजेंड शेयर उनके खरीदे में, एट्टी थाउजेंड शेयर खरीदे और एक शेयर के बदले हमने दिया डॉलर फाइव, एक शेयर के बदले दिया डॉलर फाइव, ये आ गई कैश कंसिडरेशन। एक शेयर के बदले हमने डॉलर फाइव दिया है, ये आ गई कैश कंसिडरेशन, ओके। अब नेक्स्ट चीज क्या है देखो, and an issue of Cabello of one Cabello company's equity share for every four shares acquired in Trudeau's. ये शेयर एक्सचेंज भी है, देखो शेयर एक्सचेंज, वहां से चार शेयर्स आएंगे <coughs> वहाँ से फोर शेयर्स आएंगे तो हम अपना एक शेयर देंगे, हम अपना एक शेयर देंगे। तो बेटा अब सीधी बात है, वहाँ से चार शेयर आएंगे, हम अपना एक शेयर देंगे, ठीक है जी। तो अब यहाँ से आप फ्रैक्शन बनाना आपको आता है वन अपॉन फोर का, यानी उनकी तरफ से जो शेयर्स आ रहे होते हैं वो हमेशा डिनोमिनेटर में जाते हैं और हमारी तरफ से जो जा रहे होते हैं न्यूमरेटर में। तो एक बटा चार, वन अपॉन फोर का फ्रैक्शन बना। और बेटा हमने उनसे कितने शेयर लिए हैं, ये देखो एट्टी थाउजेंड। तो सिंपल यूँ कर लो, eighty thousand into one upon four, ये बना बीस हज़ार शेयर्स। तो मैं एक बात बोलूँ, हमारी तरफ से, मेरा पुराना डायलॉग है, हमारी तरफ से जो कीमत के तौर पे, हमारी तरफ से जो कीमत के तौर पे पेरेंट कंपनी वाले शेयर्स हमने इशू किए हैं वो बीस हज़ार शेयर्स हैं। यानी समझ लो हमने पेरेंट कंपनी ने कीमत के तौर पे बीस हज़ार चॉकलेट्स दी हैं, पेरेंट कंपनी ने कीमत के तौर पे बीस हज़ार चॉकलेट्स दी हैं। और बताओ पेरेंट कंपनी की एक चॉकलेट कितने की है, ये रही देखो, the fair value of कबीलो, कबीलो parent company है, ये रही डॉलर थर्टीन, ये डॉलर थर्टीन है और ये डॉलर एट है भाई, ये डॉलर एट है, सही है। ये सब्सिडरी कंपनी की शेयर प्राइस है। सब्सिडरी कंपनी की शेयर प्राइस भी क्यों गिवन है बताता हूँ, वो fair value of NCA निकालने के लिए। सोचो कंसोलिडेशन पढ़ के आए हुए हो बेटा, कंसोलिडेशन आप पढ़ लिया है। तो ये डॉलर थर्टीन जो है ना, ये डॉलर थर्टीन, ये डॉलर थर्टीन पेरेंट कंपनी के एक, एक शेयर की प्राइस है। यानी यूं सोचो और बच्चों की तरह चलो, पेरेंट कंपनी ने कीमत के तौर पे ये बीस हज़ार चॉकलेट्स दी हैं और पेरेंट कंपनी की एक चॉकलेट है डॉलर थर्टीन की, तो मल्टीप्लाई बाय डॉलर थर्टीन करोगे ना तो ये शेयर्स कंसिडरेशन भी तुम्हारे पास आ जाएगी, ये शेयर्स कंसिडरेशन भी आ जाएगी, सही है। तो ये रही कैश कंसिडरेशन बेटा, ये रही ऊपर कैश कंसिडरेशन, ये कैश कंसिडरेशन थी और ये शेयर्स कंसिडरेशन भी आ गई, ये शेयर्स कंसिडरेशन भी आ गई, शेयर्स कंसिडरेशन आ गई, राइट, ओके। तो ये क्यों नहीं, ये मैंने क्यों कैलकुलेट कर दी, ताकि, ताकि, ताकि मुझे बाद में गुडविल निकालने में आसानी हो। गुडविल निकालनी पड़ेगी, गुडविल निकालनी पड़ेगी तो टोटल सी ओ आई मैंने निकाल दी बातों में, तो बातों बातों में। ये बड़ा काम नहीं है भाई, टीचर साथ बैठा है, ऐसे कोई डरने की बात नहीं है, रूटीन काम है कंसोलिडेशन का। f7 में भी किया है, एफ थ्री लेवल पे भी ये सब किया है। कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट निकालना कौन सी बड़ी बात है, ठीक है जी। नाउ अब देखो, बताओ मुझे, एक सोच के बताओ, जल्दी जल्दी नहीं करो।
बेटा पेरेंट कबीलो पेरेंट कंपनी एक्वायर्ड 80%, जब पेरेंट कंपनी ने एस कंपनी के 80% शेयर एक्वायर किए हैं तो बाकी 20% एनसीआई होगा। हाँ, तो टोटल एस कंपनी ने आज तक ये देखो 100,000 शेयर इशू किए हुए हैं। टोटल एस कंपनी ने आज तक 100,000 शेयर इशू किए हुए हैं, जिसमें से हमने 80% यानी 80,000 शेयर्स खरीद लिए हैं, तो बाकी 20,000 एनसीआई होगा, बाकी 20,000 शेयर एनसीआई के होंगे। चलो अब आपको पता है गुडविल निकालने के लिए फुल गुडविल मेथड में, फुल गुडविल मेथड में गुडविल निकालने के लिए फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई चाहिए होती है। तो कभी कभार तो फेयर वैल्यू एनसीआई तैयार प्लेट में रख के गिवन होती है, और अगर नहीं गिवन होती, और अगर नहीं गिवन होती तो फिर आपके पास उसकी शेयर प्राइस गिवन होती है सब्सिडरी कंपनी की, और वो ये रही आठ डॉलर, वो रही ये रही आठ डॉलर। तो अगर मुझे, अगर मुझे, मुझे fair value of NCI at acquisition निकालना है ना, अगर एट एक्विजिशन निकालना है तो वो कितना होगा बताऊँ, बीस हज़ार शेयर हैं एनसीआई के और एक शेयर की फेयर वैल्यू है डॉलर एट एस कंपनी के, ख़त्म। ये लो आ गई वन सिक्सटी थाउजेंड ठक, फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई भी आ गई। ये ऐसे ही अभी बातों बातों में रफ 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 ऐसे ही हल्का फुल्का स्टार्टर्स खिला रहा हूँ, हल्का फुल्का ऐसे ही वॉक कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं साथ साथ, ये मिला ला डाल लिया, ये मिला उठा लिया, ये मिला उठा लिया, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। ओके जी, नाउ द कैरिंग अमाउंट, ये बड़ी काम की चीज़ है। The carrying amount of the net assets reported by Trudeau's company, subsidiary company on thirtieth June X five, यानी जैसे ही उस कंपनी को टेक ओवर किया वो अपने साथ ये सब चीज़ें लेकर आई, वो अपने साथ ये सब चीज़ें लेकर आई। तो अपने दिमाग पे जोर दो, इधर जोर दो, इधर जोर दो। जब वो अपने साथ ये सब चीज़ें लेकर आई तो उसने हमारे सारे बैलेंसेस हिला दिए होंगे ना, जो हमारे एग्जिस्टिंग बैलेंसेस होंगे उसके साथ आके ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट मिला होगा, तो उसने पीपीई को हिलाया होगा, इन्वेंटोरीज ने इन्वेंटोरीज को हिलाया होगा, क्या ट्रेड रिसीवेबल ने ट्रेड रिसीवेबल को हिलाया होगा, ये सब हिला हिलना जुलना हुआ होगा ना। अब तो इन सब चीज़ों के जब मैं मूवमेंट्स कैलकुलेट कर रहा हूँ, मेरी बात को सुने प्लीज़, यही चीज़ समझनी है, यही असल दिल है भाई इस सवाल का। इन तमाम चीज़ों की जब मैं मूवमेंट जैसे इंक्रीज और डिक्रीज इन इन्वेंटोरी मैं कैलकुलेट करता हूँ, रिसीवेबल पेबल, तो उसमें इस चीज़ को अलग से करना होगा, इस चीज़ को निकालना होगा, इस चीज़ को निकालना होगा, क्योंकि इसने हमारी उस नॉर्मल इंक्रीज और डिक्रीज को डिस्टर्ब कर दिया होगा, इसने हमारे नॉर्मल इंक्रीज और डिक्रीज को डिस्टर्ब कर दिया होगा। या मैं आपको और अच्छी तरह समझाता हूँ, देखो थोड़ा सोचो भी, अब बड़े भी तो हो गए हो भाई, कितने बड़े हो गए हो, पीएचडी लेवल के पेपर पढ़ रहे हो, सोचो।
बेटा देखो, तुमने कंपनी खरीद, पूरी चलती हुई कंपनी खरीदी है और कंपनी खरीदते हुए बस वन शॉट पेमेंट कर दी है, बस वो पेमेंट तुम्हें दिखानी है एक बार, वो पेमेंट तुम्हें इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में दिखानी है। और वो जो तुमने एक साथ पूरी पेमेंट की वो सब चीज़ों की कर दी, सारे डब्बे की एक साथ कर दी। तो अब उन डब्बों के अंदर जो अलग अलग चीज़ें हैं ना, उनके कैश फ्लो नहीं दिखाने, उनके नहीं दिखाने। यानी ये जो ऑब्वियसली बात है, जब चलती हुई कंपनी खरीदी तो साथ ये पीपीई हमें मिल गया ना, साथ ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट मिल गया, लेकिन इसकी पेमेंट उस टोटल कंपनी की पेमेंट में हो गई है। तो अब ये कोई ये फोर ट्वेंटी वन थाउजेंड कोई कैश फ्लो नहीं है। बेशक इसने पीपीई के बैलेंस को अपडेट किया होगा, पीपीई के बैलेंस को ये इसने मेरे मेरे प्यारे बच्चों अपडेट किया होगा, मैं मानता हूँ, लेकिन ये कोई कैश फ्लो नहीं है। फोर ट्वेंटी वन थाउजेंड कोई कैश फ्लो नहीं है। तो जब कैश फ्लो निकाल रहा हूँ ना प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का, यानी प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट खरीदने का जो मैं प्योर कैश फ्लो निकाल रहा हूँ, तो उस टाइम उस टाइम प्यारे बच्चों इस बैलेंस को रिमूव करूंगा। And same is the case with inventories receivable and payable. अच्छा, मैं अब आपको एक बड़ी मजे की चीज़ समझाता हूँ, मैं अपनी क्लास में हमेशा एग्जाम्पल भी देता हूँ। देखो ज़रा सोचो, यहाँ देखें, अगर आज मैंने ये ये देख लो, इधर देखो, ये वॉलेट, ये वॉलेट अगर आज मैंने ख़रीदा लेटेस्ट से फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का ख़रीदा, आज मैंने ये वॉलेट पचास हज़ार रुपये का किसी को पे करके ख़रीदा, ठीक है, और जैसे ही मैंने इस वॉलेट को खोला ना, मैंने इस वॉलेट को खोला तो अंदर कुछ पैसे निकले, अंदर ये कुछ पैसे निकले, अंदर ये कुछ पैसे निकले। सुनो, मैं फिर रिपीट करता हूँ, मैंने आज ये वॉलेट फिफ्टी थाउजेंड का ख़रीदा और जब वो खरीद के जैसे ही हाथ में लिया और खोल के चेक करा तो अंदर दस हज़ार रुपये का कैश पड़ा था। तो इसका मतलब अल्टीमेटली मुझे वॉलेट फोर्टी थाउजेंड का पड़ गया ना। याद है, सिखा चुका हूँ तुम लोगों यार। तो बस अब आप सोचो, आपने इस कंपनी को खरीदने के लिए कैश कंसिडरेशन कितनी दी थी? देखो ऊपर जाता हूँ, इस कंपनी को खरीदने के लिए ये कैश कंसिडरेशन दी थी, देखो ये रही cash consideration, eight hundred thousand multiply by five ये होता है फोर हंड्रेड थाउजेंड। ये आपने कैश दिया था, ये आपने फोर हंड्रेड थाउजेंड का कैश दिया था, लेकिन जैसे ये कैश दिया बदले में चलती हुई कंपनी तुम्हारी हो गई, तो कंपनी के अंदर खुद भी कुछ कैश है, कंपनी के अंदर खुद भी कुछ कैश है, चेक करो, कंपनी के अंदर इतना कैश है ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड। जरा सोचो, आपने चलती हुई कंपनी के लिए चार लाख फोर हंड्रेड थाउजेंड का कैश दिया था और जब कंपनी आपके हाथ में आई तो उसके अंदर ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड का कैश ऑलरेडी था। तो four hundred thousand less twenty four nine hundred, तो आपको जो नेट अमाउंट है ना वो आउटफ्लो आपको दिखाना होगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में। सही है, बस ये दिखा दिया, इसका मतलब इस कंपनी का पूरा कैश फ्लो हो गया। अब बाकी सारी चीज़ों ने जो बैलेंसेस हिलाए ना वो एडजस्ट आपने करना होगा, वो आपने एडजस्ट करना होगा। ओके, चलो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का तो मैं अलग से समझाता हूँ तुम्हें, ठीक है, बल्कि अभी समझाता हूँ, पहले प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट से शुरू करता हूँ। चलो अच्छा, ज़रा इंग्लिश पढ़ें, ये क्या लिखा है, ये वर्ड क्या लिखा है, the carrying amount, यानी ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट जो हमारे पास आया ये अपनी कैरिंग वैल्यू पर आया, कैरिंग वैल्यू। जबकि सुनो और गौर से सुनो, जबकि टेक ओवर के वक्त, जबकि टेक ओवर के वक्त आप एस कंपनी की चीजों को फेयर वैल्यू पर रिकॉर्ड करते हो, एस कंपनी के तमाम एसेट्स को फेयर वैल्यू पे लेकर आते हो, तो ये कैरिंग वैल्यू है पीपीई की, तो अभी फेयर वैल्यू पे लाने का एक अमल बाकी है जिसको फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट बोलते हैं।
जिसको फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट बोलते हैं। चलो पढ़ो नीचे। द ओनली, देखो उसने कितना क्लियर बात लिखी, the only fair value adjustment on acquisition related to plant which had a fair value of 50,000 above its carrying amount. यानी ये 421,000 ऑलरेडी फेयर वैल्यू पे नहीं है, इसमें एक 50,000 की फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट भी करनी है। इसमें एक 50,000 ऐड 50,000 ऐड करोगे तो फिर फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट हो जाएगी। इसमें एक 50,000 ऐड करोगे, इसमें एक 50,000 ऐड करोगे तो मेरे प्यारे बच्चों फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट हो जाएगी, तो फिर ये फेयर वैल्यू पे आ जाएगा। और असल में जब पेरेंट कंपनी एस कंपनी को टेक ओवर करती है तो उसको वो प्लांट को फेयर वैल्यू पे ही लाना होता है, सही है ना। तो अब मैं तुम्हें एक प्लांट एंड इक्विपमेंट का अकाउंट भी बना के दिखाता हूँ और तुम्हें इस साल बताता हूँ कितना कैश पे आपने अकाउंट कितना खरी-, कितने का खरीदा। चलो इन होश में रहे, डरने का नहीं है, डरने का नहीं है, सारा ही मैं कराऊंगा, एंड तक कराऊंगा भाई, डरो मत। चलो ये डेफर टैक्स वाली लाइन अभी छोड़ दो, ये मैं करा दूंगा, डेफर टैक्स वाली लाइन छोड़ दीजिए। देखो इसने क्या लिखा हुआ है, ये लाइन पढ़ो बड़ी अच्छी। The statement of cash flows figures for movements in inventories, trade receivables and trade payables, देखो, and property plant and equipment have been calculated by considering, देखो simply the differences in the year end balances in the consolidated statement. यानी उसने क्लोजिंग एसओएफपी और ओपनिंग एसओएफपी के डिफरेंस से काम कर दिया। तो आप सोचो जब आपने चलती हुई कंपनी ईयर के मिड में खरीदी होगी, जब आपने, प्लीज सोचो, आपने चलती हुई कंपनी ईयर के मिड में खरीदी होगी तो उसने उसके साथ उसकी इन्वेंटोरी, रिसीवेबल, पेएबल सब आ गया होगा। तो वो हमारे साथ, हमारे साथ जब वो शामिल हो गया होगा तो ईयर एंड पर हमारे क्लोजिंग बैलेंसेस बढ़े हुए होंगे ना। ईयर एंड पर हमारे क्लोजिंग बैलेंसेस इस टेक ओवर की वजह से बढ़े हुए होंगे ना, तो हमें अपने उन क्लोजिंग बैलेंसेस को एडजस्ट करना होगा, वो मैं करूँगा। और यही काम आजकल के दौर में होता है। सुनो, अब जो प्री पॉपुलेटेड वाली जो स्टेटमेंट आती है उसमें आधा काम हुआ होता है, आधा आपने करना होता है। यही इसकी सबसे खतरनाक बात है, आधा हुआ हुआ होता है, आधा करना होता है, या 70% हुआ होता है, 30% करना होता है। तो this is the real thing, this is the real thing, this is the real thing. चलो अब मैं आता हूँ यहाँ, देखो ये, ये इस साल का डेप्रिसिएशन एक्सपेंस भी गिवन है, इस साल का डेप्रिसिएशन एक्सपेंस भी गिवन है। ये पीपीई के अकाउंट में ले जाऊंगा एनबीवी के। बच्चे ने कहा प्यारे सर, प्यारे सर पीपीई का अकाउंट नजर आएगा अभी? मैंने कहा आएगा आएगा, देखो तो सही, क्वेश्चन ही चल रहा है अभी। ये रहा, ये देखो, ये, ये भी क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन का हिस्सा है बच्चों, ये भी क्वेश्चन का हिस्सा है, देख लो। ये आपके पास प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का ओपनिंग और क्लोजिंग, ये देखो ये ओपनिंग है, ये क्लोजिंग है, नजर आया? प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का ओपनिंग और क्लोजिंग नजर आया?
हाँ चलो मैं तुम्हें पीपी का अकाउंट बना के देता हूँ यहाँ। याद है तुम लोग अकाउंट से ही पढ़ा है। देखो एक सिंपल, ये आपने ये पुराना काम कर रहा हूँ, पुराने काम अगर तुमने लेक्चर अटेंड किए तुम मज़े से कर, खा सकते हो उसको, समझना क्या, खा जाओ। ये तुमने लिखा पीपी एनबीवी, पीपी एनबीवी का अकाउंट सही है। सिंगल वैल्यू होती है तो वो कैरिंग वैल्यू का मतलब एनबीवी होती है। अब बताओ ओपनिंग कितना है, three one two five three hundred, three one two five three hundred, ये रहा ओपनिंग, ये लिख दिया, ठीक है। अब क्लोजिंग कितना है, ये है three six six eight nine hundred, ठीक है जी, ये लिख दिया। अब बताओ एनबीवी के अकाउंट में डेप्रिसिएशन एक्सपेंस यहाँ आता है, एनबीवी के अकाउंट में डेप्रिसिएशन एक्सपेंस यहाँ आता है, देखते रहो कितना है डेप्रिसिएशन एक्सपेंस बताऊँ, ये है six two five zero six zero, अभी ऊपर ऊपर पड़ा था six two five zero six zero, ठीक है। अब जरा दिमाग इस पे, इस पे जोर दो, इधर जोर दो, इधर जोर दो। जब तुमने ड्यूरिंग द ईयर एक चलती हुई कंपनी को खरीदा होगा तो उसने तुम्हारे प्रॉप उस वो तुम्हारे साथ आके मिली होगी, तो पीपी के बैलेंसेस भी तो हिले होंगे। तो यहाँ एडिशन वाली साइड पे एडिशन सब्सिडरी, एडिशन सब्सिडरी की वजह से कुछ एडिशन हुआ, दो तरह का हुआ, एक तो नॉर्मल कैरिंग वैल्यू ऐड हुई होगी फोर ट्वेंटी वन थाउजेंड की, और फिर उसको फेयर वैल्यू पे लाने के लिए पचास हज़ार की फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट भी थी, उसी प्लांट की पचास हज़ार की क्या थी, फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट भी थी। अब बच्चे ने एक चीज़ पूछी, सर एक मिनट मसला है, यहाँ हमें पता है डिस्पोजल आता है, अगर ड्यूरिंग द ईयर कोई डिस्पोजल हुआ है तो वो यहाँ आएगा, मैंने कहा बिल्कुल आएगा, लेकिन चलो पहले पढ़ते हैं कि ड्यूरिंग द ईयर कोई डिस्पोजल हुआ भी है या नहीं हुआ। पहले पढ़ते हैं ड्यूरिंग द ईयर कोई डिस्पोजल हुआ भी है या नहीं हुआ है। चलो ये पढ़ लो बेटा, इससे अच्छी इंग्लिश नहीं हो सकती, पढ़ो। There were no there were no disposals, there were no disposals of non-current assets by the group during the year, although there were some additions. हाँ कैश एडिशन हुई है, मैं निकाल रहा हूँ, डिस्पोजल नहीं हुआ, सही है। तो अब आओ इधर देखो, इस साल कोई यहाँ डिस्पोजल हुआ ही नहीं है, इधर कोई डिस्पोजल नहीं हुआ, इसको कट कर दो। अब मुझे निकालना है भाई, ये लो आ जाओ, ये मैं निकालता हूँ, यहाँ आएगा कैश एडिशन, बैलेंसिंग फिगर आ जाएगी कैश एडिशन की। चलो मैं भी कैलकुलेट कर लेता हूँ। चलो इन दोनों को ऐड करो राइट हैंड साइड को और बाकी सबको लेस करो, तो कैश एडिशन आ जाएगी six nine seven six six zero, ये आ गई, ये एक बैलेंसिंग फिगर आ गई six nine seven six six zero. और हाँ ये इन्वेस्टिंग, ये मैं इसी तरह पढ़ाता हूँ, देखो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में ये लेस हो जाएगी बेटा, ये six nine seven six six zero investing activities से लेस हो जाएगी, ये पैसे दे के नॉन करंट एसेट बाय किए, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ से लेस हो जाएगी, ठीक है, six nine seven six six zero.
ठीक है। अब देखो सवाल ये है, देखो ये बहुत बड़ी कला है यार, अब तुम कितना पढ़ लिया तुमने, ये f7 लेवल से सिखाया है कि कितना काम ऑलरेडी हो चुका है कितना नहीं हुआ। आओ जो क्वेश्चन में कैश फ्लो गिवन है ये रही, देखो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, जरा बड़ा करके दिखाता हूँ। देखो सामने स्क्रीन पे देखो ये क्वेश्चन है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में बेटा उसने acquisition of property plant and equipment का बस इतना कैश फ्लो दिया है तुम्हें। देखो ये रहा 543600, जबकि हकीकत में कितना है बताऊँ cash flow 697 समथिंग, तो तुम्हें इसको बढ़ाना होगा। देखो <coughs> हकीकत में कितना है 697660 और उसने सिर्फ कितना लिखा हुआ है ये रहा, ये रहा इसका देखो 543600। तो बेटा तुम्हें इसको बढ़ाना होगा और सही अमाउंट एडजस्ट करके दिखाना होगा, मैं करके दिखा दूंगा। सही है, 697660 पे लाना है। नंबर 2 कंसिडरेशन पेड, ये भी मैंने तुम्हें सिखा दिया। देखो इस बार आपने एक चलती हुई कंपनी खरीदी है ना, तो याद करो तुमने सोचो, यादाश्त एक्टिव रखो, मोबाइल साइड पे कर दो, यादाश्त एक्टिव रखो, अभी इस सवाल में ही डूब जाओ। 4 लाख रुपए देके वो कंपनी खरीदी, 4 लाख डॉलर देके कंपनी खरीदी थी, लेकिन उस कंपनी के अंदर ऑलरेडी कुछ कैश था ना 27 समथिंग, तो वो अमाउंट फिर लेस करके नेट अमाउंट यहाँ लिखेंगे। तो चलो मैंने तुम्हें बातों बातों में इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज खत्म करवा दिया, बातों बातों में इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज गया, बातों बातों में इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज गया। हाँ जी, अब मैं एक बहुत बेहतरीन चीज़ सिखाने वाला हूँ, वो सीख गए तो मज़ा आ जाएगा। देखो जो ऑलरेडी कैश फ्लो गिवन है, देखो ये क्वेश्चन जो तुम्हारे सामने, ये प्री पॉपुलेटेड शीट ऑलरेडी तुम्हें भी गिवन होगी, मैं भी तुम्हें एक्सेल पे भी लेके जाऊंगा, ये ऑलरेडी तुम्हें गिवन है, सही है। तो इसमें ऑलरेडी इन्होंने इंक्रीज कैलकुलेट किया सबका, देखो increase in inventory, increase, increase, सब इंक्रीज कैलकुलेट किया, ठीक है। और हमें भी पता है कि increase in inventory decrease in cash होता है, तो इसने आगे नेगेटिव में लिखा है, सही बात है। इसी तरह increase in receivable decrease in cash होता है, इसने नेगेटिव लिखा है, लेकिन increase in payable increase in cash होता है, वो भी इसने सही लिखा है, इसने यहाँ सही तो लिखा है। लेकिन उसने ऊपर एक लाइन लिखी थी बेटा, सोचे मेरी तरफ देख के सोचें, उसने लिखा था कि भाई हमने ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंसेस की हेल्प से चुपचाप निकाल के कैलकुलेट कर दिया। तो मैंने कहा याद करो ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस के बीच में ड्यूरिंग the year हमने एक सब्सिडरी खरीदी थी, तो सब्सिडरी अपने साथ भी कुछ रिसीवेबल लेकर आई थी, कुछ पेबल लेकर आई थी, कुछ इन्वेंटोरी लेकर आई थी, तो उसने इस नॉर्मल इंक्रीज और डिक्रीज को हिलाया होगा ना भाई। ये इंक्रीज और डिक्रीज यहाँ इस सिर्फ वो वाले एडजस्ट होते हैं जो ट्रेडिंग रीजंस की वजह से हो, जो ट्रेडिंग रीजंस की वजह से हो, सब्सिडरी खरीदने और बेचने की वजह से, याद करो मैंने लेक्चर दिया है पहला, उसकी वजह से अगर कुछ मूवमेंट हुई होगी तो उसको रिमूव करना होगा, सही है। तो अब मैं वो रिमूव कर रहा हूँ, लेकिन देखें पहले आंखें खोल के देख लो प्लीज, इस, इस, इस चीज पे जान लगा दो, इस चीज पे लगा दो, रिवाइंड करके वापस भी देख लेना। तीनों चीजें इंक्रीज हो रही हैं, तीनों चीजें क्या हो रही हैं, इंक्रीज, इंक्रीज। तो मैं एक मिसाल देता हूँ पहले इन्वेंटोरी पर रख के, जरा सोचो अगर ओपनिंग इन्वेंटोरी 2 रुपये होती है और क्लोजिंग 10 रुपये होती, ओपनिंग 2 रुपये होती है और क्लोजिंग 10 रुपये होती तो 8 रुपये से इंक्रीज होता ना। 2 रुपये से ओपनिंग कम है, क्लोजिंग ज्यादा है, तभी तो इंक्रीज हो रहा होगा। भाई ये तीनों चीजें इंक्रीज इसी वजह से हो रही होंगी क्योंकि इनका ओपनिंग बैलेंस कम होगा, क्लोजिंग ज्यादा है, तो 8 रुपये का इंक्रीज हो रहा है। ये देखो 8 रुपये का हो रहा है। अब सुनो, आपने ड्यूरिंग द ईयर बेच डिस्पोजल नहीं किया, एक्विजिशन की है। प्लीज प्लीज थोड़ी सी जान, आपने ड्यूरिंग द ईयर डिस्पोजल नहीं किया, एक्विजिशन की है। तो एक्विजिशन का मतलब नई इन्वेंटोरी ड्यूरिंग द ईयर आपके पास आई होगी और जो नई इन्वेंटोरी आई होगी वो ईयर एंड के बैलेंस में शामिल होगी, वो ईयर एंड के। तो अब अगर आपने उस नई इन्वेंटोरी का इफेक्ट निकालना है तो ईयर एंड के बैलेंस को आपने कम करना होगा ना। और जब आप ईयर एंड के दस को कम करोगे, मिसाल के तौर पर आपने दस को तीन रुपए से कम करा, दस को तीन रुपए से कम किया तो ये सात रुपए हो जाएगा ना। तो ऑटोमेटिकली ओपनिंग दो है, क्लोजिंग सात है, तो अब इंक्रीज कम हो गया ना। अब इंक्रीज सिर्फ कितने का रह गया, दो से सात, दो से सात पे आ रहे हो, पांच का इंक्रीज रह गया ना। तो आप सोचें जरा, काश के समझ में आ जाए मैथ्स, कि तीनों चीजें इंक्रीज हो रही थी ऑलरेडी क्वेश्चन में, तीनों चीजें इंक्रीज हो रही थी और ड्यूरिंग द ईयर एक्विजिशन हुआ है, एक्विजिशन हुआ है। तो वो जो एक्विजिशन हुआ है वो ईयर के मिड में जो एक्विजिशन हुआ है उसने हमारे अल्टीमेटली क्लोजिंग बैलेंसेस को बढ़ा दिया होगा ना। तो अब मुझे क्लोजिंग बैलेंसेस से मैं निकालूंगा तो ये इंक्रीज खुद ब खुद कम होता जाएगा, ये इंक्रीज खुद ब खुद कम होता जाएगा। तो जो जो अमाउंट ऊपर लिखे हुए हैं वो इसमें से हटाएंगे, यानी इस इंक्रीज को कम करेंगे, इस इंक्रीज को कम करेंगे। और मुमकिन है इतना ज्यादा भी इंक्रीज कम हो जाए कि वो डिक्रीज बन जाए, इतना ज्यादा इंक्रीज कम हो जाए कि वो डिक्रीज बन जाए, वो भी हो सकता है, वो भी दिखाता हूँ। चलो काश के तुम लोग ये समझ गए हो। देखो मैं चलता हूँ ऊपर, यानी ये इंक्रीज का इफेक्ट अल्टीमेटली कम होगा ऊपर के एडजस्टमेंट की वजह से। चलो ऊपर के एडजस्टमेंट दिखाता हूँ तुम्हें। ये कितनी है भाई इन्वेंटोरी, इतनी ये थी। देखो इन्वेंटोरी अपने साथ कितनी लेकर आया ये two five six eight hundred, याद रखना इसको, देख लेते हैं अभी। रिसीवेबल अपने साथ ये लेकर आया और पेएबल अपने साथ one seventy five four hundred लेकर आया है, सही है। ये तीन चीजें ये लेकर आया था। चलो मैं ऊपर जाके ऑपोजिट करता हूँ। चलो देखो यहाँ देखो मैंने क्या बोला, वो जो अभी बैलेंसेस मैंने आपको दिखाए जो सब्सिडरी अपने साथ लेकर आई थी, वो इनके इसके इसके इंक्रीज के इफेक्ट को काटेगा, इंक्रीज के इफेक्ट को काटेगा। यानी ये जो नंबर ऑलरेडी नजर आ रहे हैं अब कम होते जाएंगे। तो ये नंबर ऑलरेडी माइनस में है ना, देख भाई ये माइनस में है, ये भी माइनस में, ये माइनस में है, सॉरी ये भी माइनस में है, ऊपर भी माइनस में, और ऑब्वियस सी बात है pay increase in payable increase in cash होता है तो प्लस में। तो अब बताओ वो इन्वेंटोरी कितनी लेकर आया था, two five six eight hundred. तो मैं यहाँ लिखूंगा plus two five six eight hundred. Plus क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि ऑलरेडी वो माइनस में है और माइनस प्लस करके खुद इस इंक्रीज का इफेक्ट खत्म हो जाएगा। भाई अभी जो तीसरा कॉलम एक बनेगा ना, अभी मैं एक तीसरा कॉलम भी बनाऊंगा जब स्प्रेडशीट पे जाऊंगा। तो देखो बेटा increase in inventory decrease in cash होता है तो नेगेटिव में है ना, और इस नेगेटिव के इफेक्ट को हम कम करना है, नहीं फिजिकली इस नंबर को कम करना है, तो माइनस के हमने प्लस लिखूंगा ना। Same is the case with receivable. Receivable का कितना नंबर था, two two zero three hundred. मजे की बात सुनो, अब वंस अगेन देखो माइनस ज्यादा है प्लस कम है, तो वंस अगेन नेट जो तीसरा कॉलम है उसमें माइनस ही आएगा, क्योंकि minus two one one five hundred plus two two zero three hundred plus two two zero three hundred, तो ये net negative impact, net negative impact आ जाएगा तीसरे कॉलम में, नेट नेगेटिव इंपैक्ट आ जाएगा तीसरे।
राइट। अब एक बड़ी मजे की बात बताता हूँ, सुनो भाई। अब ये जो इंक्रीज इन पेएबल नजर आ रहा है ना, इसके भी, इसके भी इंक्रीज के इफेक्ट को खत्म करेगा वो, जब उस सब्सिडी के इम्पैक्ट को निकालूंगा। तो ये ऑलरेडी प्लस में है, ये प्लस में है तो इसके सामने मुझे लिखना होगा माइनस, और वो कितना है बताओ, 175,400। अब मसला बताऊं क्या होगा, इसका प्लस कम है, 93,900 प्लस में है और माइनस 175,400 है, तो अब जब तीसरा कॉलम बनेगा तो वो अल्टीमेटली नेगेटिव आ रहा होगा, यानी इसका final impact increase ultimately decrease में कन्वर्ट हो गया। इसका जो फाइनल इंपैक्ट तीसरा कॉलम में भी बनाऊंगा ना जब मैं स्प्रेडशीट में, तो ये पेएबल का इंक्रीज हकीकत में डिक्रीज में खत्म, डिक्रीज में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि जैसे ही आपने उस सब्सिडरी का इफेक्ट निकाला। I hope you understood it. मुश्किल नहीं है, थोड़ी जान लगानी पड़ेगी भाई, क्या करें, थोड़ी सी तो लगानी पड़ेगी भाई, अब बड़ा लेवल है। बहरहाल ये याद रखना, इसके यही सवाल का दिल था इस। ओके, अब एक चीज हमें करनी होगी, वो है, मैं खुद हमेशा, मेरा तो फेवरेट है defer tax on fair value adjustment. देखो हम लोग टीचर्स हमेशा आपको पहले डेफर टैक्स ऑन रिवैल्यूएशन पढ़ाते हैं, I S 12 पढ़ाया जाता है, फिर थोड़े दिनों बाद कंसोलिडेशन पढ़ाया जाता है। तो I S 12 में याद है defer tax on revaluation F7 level से fr लेवल से पढ़ा रहे हैं भाई, क्या हो गया आपको, डेफर टैक्स ऑन रिवैल्यूएशन। तो मेरे प्यारे अच्छे अच्छे बच्चों, ये फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट भी, ये फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट भी एक रिवैल्यूएशन की तरह की चीज़ तो है, याद है? ये फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट भी क्या है, एक रिवैल्यूएशन की तरह की चीज़ है। हाँ, तो अब देखो पढ़ो, the group pays tax at 30% and deferred tax was correctly accounted for within the consolidated statement of financial position in the taxation figure in the statement of profit and loss for the year ended 30। ये यहाँ फुल स्टॉप है, हाँ, यहाँ तक, इधर तक। फिर अब आगे क्या कह रहा है, in the statement of profit और लॉस पढ़ें, for the year ended 31 December X five is 385,600, ये इस साल का एक्सपेंस है। Tax expense for the year जो हमेशा आपको पी एन एल नहीं गिवन होता था, वो तैयार दे रहा है 385,600। Now this figure has been included as a taxation paid within draft statement of cash flows. यानी इसने क्या करा बताऊं, जितना टैक्स एक्सपेंस था उतना ही पेड दिखा दिया। जितना टैक्स एक्सपेंस था, डरने का नहीं है, डरने का नहीं है प्लीज, जितना टैक्स एक्सपेंस था उतना ही पेड दिखा दिया। इसकी लॉजिक, इसके एविडेंस भी दे दूं, ये देख लो, आ जाओ, ये देखो, इसने जो तुम्हें कैश फ्लो बना के दी हुई है ना, देख लो, आंखें खोल के देख लो, उसमें इसने ये देखो, ये देखो 385 600 का ही टैक्स पेड दिखाया हुआ है, यानी जो टैक्स एक्सपेंस था वही पेड दिखाया है। ये आपको करनी होगी मेहनत, इसको सही करना होगा, मैं करवाता हूँ भी, ठीक है। वही टोटल टैक्स का अकाउंट जो नहीं बनाते थे कैश फ्लो में हमेशा, वही करना होगा। चलो अब इधर तो आओ, इधर आओ, चलो अब मुझे बताओ, कह रहा है बात सुने भाई, जब इस सवाल में एक फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट हुई है पचास हज़ार रुपये की, इस सवाल में एक पचास हज़ार की फिफ्टी थाउजेंड की फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट हुई है, तो याद करो defer tax on fair value adjustment भी तो हुआ होगा ना। उसने बोला हमने सब कुछ सही रिकॉर्ड किया है, उसने क्लोजिंग, इसका मतलब क्लोजिंग और ओपनिंग बैलेंस में कोई मसला नहीं है, प्लीज क्लोजिंग और ओपनिंग बैलेंसेस बिल्कुल सही हैं, लेकिन जब मैं टैक्स का अकाउंट दिखा बनाऊंगा तो मुझे हर मूवमेंट शो करनी है ना, हर मूवमेंट जिसने टैक्स के अकाउंट को, टोटल टैक्स के अकाउंट को हिलाया वो शो करनी है, ताकि प्योर टैक्स पेड निकल आए। मूवमेंट तो सारी शो करनी है। तो भाई इस बार एक डेफर टैक्स अराइज हुआ होगा because of this fair value adjustment. आपको पता है defer tax on fair value adjustment प्यारे बच्चों एक बाकायदा टॉपिक है यार, एक टॉपिक है। Defer tax on fair value adjustment is in reality it's a topic यार, टॉपिक है, तो आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, ठीक है। तो बहरहाल ये कितना होगा, फिफ्टी थाउजेंड की फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट थी, फिफ्टी थाउजेंड का ज़रा कोई बच्चा थर्टी परसेंट निकाल ले तो ये पंद्रह हज़ार आया होगा defer tax on fair value adjustment, defer tax on fair value adjustment अगर आप सोचो तो ऑन एफ वी ए पंद्रह हज़ार आया होगा defer tax on fair value adjustment, सही है। अब मैं देसी देसी तरीके से तुम्हें पढ़ाता हूँ, चलो देखो fair value adjustment sort is a sort of upward revaluation. देखो अगर तुम एक अपवर्ड, मैं ऐसे ही जनरल पढ़ा रहा हूँ, दोस्ती यारी में पढ़ा रहा हूँ, सिर्फ ऐसे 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 चलो डर, ताकि डर निकले इसको, ऐसे चलो यार नॉर्मल f7 पढ़ रहे हो तुम। देखो एक अपवर्ड रिवैल्यूएशन की एंट्री होती है, पीपी डेबिट पचास हज़ार और रिवैल्यूएशन रिजर्व क्रेडिट पचास हज़ार, सही है, ठीक है भाई, यही होती है। अब रिवैल्यूएशन रिजर्व लिख दो, रिवैल्यूएशन सरप्लस लिख दो, ओसीआई लिख दो, ये सब सही है, ठीक है। अब ये जो वैल्यू बढ़ी तो हम टैक्स वालों के पास गए तो उसने कहा इस पर टैक्स तो लेंगे लेकिन फ्यूचर में लेंगे, क्योंकि वैल्यू बढ़ी अभी नहीं लेंगे, लेकिन फ्यूचर में टैक्स देना है तो डीटीएल तो आएगा ना, डेफर टैक्स लायबिलिटी। तो अब नीचे इसके सामने याद है मैं एंट्री बनाता था, पचास हज़ार का तीस परसेंट कितना होता है, तो रिवैल्यूएशन रिजर्व डेबिट पंद्रह हज़ार और डी टी एल क्रेडिट पंद्रह हज़ार, याद है ये एंट्री? भाई ये एंट्री है जो हमारे काम की है। अब ये मैंने नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में रिवैल्यूएशन की एंट्री बना दी। होता क्या है बताऊं, जब तुम कंसोलिडेशन के कंसोलिडेशन के अंदर होते हो ना तो यही एंट्री यहाँ से चेंज होके गुडविल आ जाती है, बस देखो ये आ जाती है पीपी डेबिट गुडविल क्रेडिट और ये गुडविल। क्यों ये गुडविल गुडविल खेलते हैं हम, क्यों बताऊं? क्योंकि ये सोचो फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट असल में एक्विजिशन डेट का अमल है, फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट हकीकत में एक्विजिशन डेट का अमल है। तो जब ये एक्विजिशन डेट के नेट एसेट को हिला रहा है फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट तो गुडविल को हिलाएगा, सही है ना। एक्विजिशन डेट के नेट एसेट इस कंपनी के हिल रहे हैं तो गुडविल हिलेगी, तो इसीलिए अल्टीमेटली एंट्री गुडविल के साथ ही बनती है। तो ये वाली एंट्री असल में मुझे चाहिए थी। अब चलो मैं तुम्हें एक और अकाउंट बना के दिखाता हूँ जो अपने बड़े काम का है। इधर देखो टैक्स का, टैक्स का एक अकाउंट तुम्हारी खिदमत में पेश कर देता हूँ। सुनो, ये opening current plus defer tax, ये closing current plus defer tax. आ जाओ उठाते हैं। यहाँ गिवन है, ये रहे, ये रहे, ये रहे, ये देखो, ये रहे, ये रहे, ये रहे, ये रहे, ये रहे, ये रहे, ये रहे। तो ओपनिंग कितना है? टू फिफ्टी थाउजेंड है एक, और एक two five six nine hundred है। एक टू फिफ्टी थाउजेंड है और एक two five six nine hundred है। एक टू फिफ्टी थाउजेंड है और एक two five six nine hundred है। मैं ज़रा स्क्रीन मूव कर रहा हूँ ना, तो मैंने अलग से लिखे हुए बैलेंस। अच्छा क्लोजिंग क्या क्या है भाई देखो, एक है three sixty four three hundred है, एक three sixty four three hundred है, और एक है अल्लाह खुश रखे वन थर्टी थाउजेंड। ये लिख दिया। अब आप देखते रहे हाँ बस। अब यहाँ मैं लिख रहा हूँ पी एन एल, इस साल का टैक्स एक्सपेंस उसने दिया हुआ था थ्री एटी फाइव, जाओ क्वेश्चन में देख लो, three eighty five six hundred tax expense यहाँ आता है, और इधर आता है, ये देखो ये एंट्री देखो, ये वाली एंट्री देख लो यार, ये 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 एंट्री, इस एंट्री में देखो डी टी एल क्रेडिट हो रहा है ना, डी टी एल क्रेडिट हो रहा है, तो ये आ जाएगी गुडविल, यहाँ पंद्रह हज़ार, बस खत्म। अब रंग चेंज करता हूँ, टैक्स आ जाओ, इधर आ जाएगा टैक्स पेड, इधर आ जाएगा टैक्स पेड। ओके कितना है भाई टैक्स पेड देख लो, ये हो जाएगा four one three two hundred. आप एक राइट हैंड साइड को पूरी ऐड करके लेफ्ट साइड लेस करो तो ये हो जाएगा four one three two hundred tax paid है, ये है टैक्स पेड, इधर लिख देता हूँ टैक्स पेड। और ये हकीकत में ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ से लेस होता है, पता है ना, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में से माइनस होता है। ये टोटल टैक्स का अकाउंट है, ऊपर लिख, total tax means sum of. और ऑनेस्टली ये सब पढ़ाया हुआ है, क्लासों में पढ़ाया हुआ है, ये सब क्लास में पढ़ाया हुआ है भाई। अगर आपने इज्जत से क्लास लिया आप कर सकते हो, आप आराम से कर सकते हो भाई, कोई मुश्किल नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। तो आप देखें ये आपने टैक्स पेड निकाला, अब चेक करो ऑलरेडी टैक्स पेड उसने कितना लिखा हुआ है, उसने लिखा हुआ है ये रहा, ये रहा three eighty five six hundred. तो बस अब आपको three eighty five six hundred को इस फोर लाख समथिंग में कन्वर्ट करना होगा, तो बाकी एडजस्टमेंट कर लेना, बाकी एडजस्टमेंट बीच में जो एडजस्टमेंट का कॉलम है वहाँ करना, तो तीसरा कॉलम तैयार हो जाएगा। मजे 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 मजे। हाँ ओके, तो जनाब अब हम आगे बढ़ते हैं इसमें। अब क्या स्टोरी है, हमने टैक्स का अकाउंट बना लिया, टैक्स पेड निकाल लिया। अच्छा अब हमें क्या निकालना है, हम याद करो, याद करो ज़रा, थोड़ा सा अपने जहनों पे छोड़ दो। देखो याद करें, आपने एक क्वेश्चन किया था कैश फ्लो का, एंजल या कोई ऐसा सवाल था जिसमें गुडविल का अकाउंट बना के, गुडविल का अकाउंट बना के हम इम्पेयरमेंट निकालते थे कि भाई आपको, भाई पेरेंट कंपनी के पास बहुत सारी सब्सिडरीज हैं, तो ईयर के स्टार्टिंग में भी गुडविल का बैलेंस होगा, ईयर के एंड पे भी गुडविल का बैलेंस होगा कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में, और उसके जरिए ड्यूरिंग द ईयर आपने एक और सब्सिडरी खरीदी है तो नई गुडविल भी आई होगी, न्यू गुडविल भी आई होगी, तो आपको गुडविल के डिफरेंसेस से आपको इम्पेयरमेंट का अमाउंट निकालना है कि कितना इम्पेयरमेंट है। लेकिन उसके लिए बेटा सबसे पहली चीज़ जो कैलकुलेट करनी होगी, वाकई जो हकीकत है वो है, वो है, प्लीज़ सुने, वो आपने कैलकुलेट करनी होगी गुडविल जो नई सब्सिडरी की है। और गुडविल बिल्कुल बच्चों की तरह निकलेगी सी ओ आई के तरीके से। तो अब आप मुझे बताओ आपके पास कौन कौन सी सी ओ आई है, मैंने शुरू में बता दिया था। देखो ये है आपकी कैश कंसिडरेशन, प्लीज़ सुने, ये C O I four hundred thousand cash consideration मैंने करवा दी थी। ये है आपकी शेयर्स कंसिडरेशन, ये है आपकी शेयर्स कंसिडरेशन, ओके। एक कैश कंसिडरेशन है और एक शेयर्स कंसिडरेशन है। अब ये है आपके पास जो एक्विजिशन डेट पर नेट एसेट्स है ना, उनकी कैरिंग वैल्यू। ये एक्विजिशन डेट के नेट एसेट्स की कैरिंग वैल्यू है, इसको फेयर वैल्यू पे लाना मेरा काम है, और defer tax on fair value adjustment को भी सही करना मेरा काम है, ये भी मैं करवाता हूँ, सही है, ओके। तो ये, ये कैरिंग वैल्यू है। अच्छा, fair value of NCI निकालना भी मैंने आपको सिखा दिया था। देखो बेटा, हमने पेरेंट कंपनी ने एस कंपनी के एट्टी थाउजेंड शेयर खरीदे हैं, out of hundred thousand parent company ने, प्यार से सोचो, out of hundred thousand parent company ने एस कंपनी के, एस कंपनी के एट्टी थाउजेंड शेयर खरीदे, तो बाकी बीस हजार शेयर एनसीआई के पास होंगे। तो एनसीआई का मतलब इस क्वेश्चन में है रिमेनिंग, रिमेनिंग ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स की फेयर वैल्यू। तो रिमेनिंग ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स की ये रही share price, remaining twenty thousand shares की शेयर प्राइस एट है, तो fair value of NCI at acquisition ये मैंने निकाल दिया था one sixty thousand. Fair value of NCI at acquisition ये मैंने आपकी खिदमत में निकालवा दिया था कितना, वन सिक्सटी थाउजेंड, ओके। तो चलो अब मैं गुडविल निकालने जा रहा हूँ, एक अच्छी मेहनत है ये, कोई मुश्किल काम नहीं है। पहले आपने लिख दिया सी ओ आई, इसमें आपके पास एक चीज़ आ जाएगी कैश कंसिडरेशन। देखो मैं लिख देता हूँ, कैश कंसिडरेशन में आपने हंड्रेड थाउजेंड शेयर्स में से सिर्फ एट्टी परसेंट बाय किए थे और एक एक शेयर के लिए डॉलर फाइव पे किया था, तो ये कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड थाउजेंड, ये आपकी कैश कंसिडरेशन है। फिर शेयर्स कंसिडरेशन निकालना सिखाऊं। शेयर्स कंसिडरेशन में ये था कि उनकी तरफ से ऑब्वियस सी बात है, ये देखो ये एट्टी थाउजेंड शेयर्स आए थे और फ्रैक्शन जो बन रहा था वो वन अपॉन फोर का बन रहा था, ठीक है। तो अब eighty thousand into one upon four करोगे तो सीधा सीधा जो हमारी तरफ से, मेरा डायलॉग सुनो, जो हमारी तरफ से कीमत के तौर पे जो शेयर्स गए हैं वो बीस हज़ार शेयर्स गए हैं। हमारी तरफ से जो कीमत के तौर पे शेयर्स गए हैं वो कितने गए हैं, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स गए हैं। और उनकी एक शेयर था हमारा, हमारा एक चॉकलेट था मेरे दोस्तों, कितने का था बताओ, हमारा एक चॉकलेट वो था तेरह डॉलर का, हमारा एक शेयर तेरह डॉलर का था। तो ये मल्टीप्लाई करोगे तो ये टू सिक्सटी आ जाएगा। तो ये टोटल सी ओ आई आ गई, ये टोटल सी ओ आई बनी सिक्स सिक्सटी। अब फौरन से अगली चीज़ निकाल लो, fair value of N C I at acquisition. ये तो बहुत आसान है यार, अभी बहु-, बहुत बार सिखा चुका हूँ, आज ही सिखा दी ना। तो बीस हज़ार शेयर्स एन सी आई वालों के पास थे, ऑब्वियस सी बात है पेरेंट कंपनी ने out of hundred eighty thousand share खरीदे तो बीस हज़ार शेयर एन सी आई वालों के पास हैं, और एस कंपनी के एक शेयर की शेयर प्राइस है एट डॉलर्स, ठीक है।
तो ये बना वन सिक्सटी थाउजेंड। चलो ये सी ओ आई भी हो गई, फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई भी हो गई। अगर मैं इन दोनों को मिला लूँ ना तो ये बन जाएगा एट ट्वेंटी थाउजेंड। नाउ अब देखें यहाँ लिखता हूँ मैं, less fair value of net assets of S company. Net assets of S company का नाम है ट्रूडोज, ट्रूडोज, ठीक है। तो बताओ उनकी ऑलरेडी जो कैरिंग वैल्यू आपको जो पूरा पैकेट अभी मैंने दिखाया था वो था, खुश रहें, सेवन फोर सेवन सिक्स हंड्रेड, ये था सेवन फोर सेवन सिक्स हंड्रेड। अब मुझे बताओ यार, आप सिर्फ ये सोचो ये नेट एसेट्स का मतलब ये सी होता है, ये देखो तो देखो याद है C is equal to A minus L, C is equal to A minus L याद है। तो अब पहले मैं तुम्हें फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट समझाता हूँ। फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट में एक साइड से एसेट बढ़ेगा तो दूसरे साइड से नेट एसेट बढ़ेगा। एक साइड से अपवर्ड फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट होगी, एसेट बढ़ेगा तो दूसरे साइड से क्या बढ़ेगा, नेट एसेट बढ़ेगा। तो फिफ्टी थाउजेंड की तो फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट थी, ये लो फिफ्टी थाउजेंड की आपके पास बेटा फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट थी प्लांट की, ये इसमें मैंने ऐड करा। और मुझे बताओ एक मिनट, इस फिफ्टी थाउजेंड पे फिर थर्टी परसेंट का डेफर टैक्स लगेगा, थर्टी परसेंट, तो पचास हज़ार का थर्टी परसेंट होता है कितना, पंद्रह हज़ार। और याद रखना डेफर टैक्स एक लाइबिलिटी है, डेफर टैक्स लाइबिलिटी क्रिएट होगी ना बेटा, ये टैक्सेबल टीडी है, ये टैक्सेबल टीडी है तो डेफर टैक्स लाइबिलिटी क्रिएट होगी ना। तो एक एंड से जब तुम पंद्रह हज़ार की डेफर टैक्स लाइबिलिटी बढ़ाओगे तो उससे नेट एसेट गिरेगा, याद है पंद्रह हज़ार से तुम डेफर टैक्स लाइबिलिटी को एक्विजिशन डेट पर बढ़ाओगे तो नेट एसेट उससे गिरेगा, लाइबिलिटी बढ़ेगी तो नेट एसेट गिरेगा। तो यहाँ defer tax on F V A ये है पंद्रह हज़ार, यहाँ नेट हो जाएगा। चलो बेटा अब इस पूरे पैकेट को नेट कर लो, ये पूरा पैकेट आपके सामने बन जाएगा seven eight two, seven eight two six hundred. ये seven eight two six hundred यहाँ से लेस होगा। लो भाई आ गई गुडविल, ये आ गई तुम्हारी गुडविल, कलर चेंज करके लिख देते हैं। गुडविल आई है thirty seven, thirty seven four hundred, goodwill आई है थर्टी सेवन फोर हंड्रेड, इसी कंपनी की आई है goodwill on acquisition of Trudeau, of Trudeau, सही है, Trudeau's, goodwill on acquisition of Trudeau's, ये गुडविल निकाल दी मैंने। मुश्किल काम नहीं था, बच्चों वाला काम था, कोई मुश्किल काम नहीं है, थोड़ा सा एक्टिव रहें सीख सकते हैं। चलो अब देखो बहुत रूटीन काम था यार, अब इन चीज़ों से मत डरो यार, हटा दो डर यार, ये सिंपल सा काम है। कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है, फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई है, नेट एसेट्स का पैकेट है, सब रूटीन बार बार पड़ा हुआ है लाइफ में। चलो अब देखो गुडविल का ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस भी गिवन। अब आ जाओ इधर आ जाओ, ये देखो मजे करो, चलो मजे करो।
ये देखा गुडविल का ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस भी है, तो गुडविल का अब तुम्हें मैं अकाउंट बना के देता हूँ। गुडविल का अकाउंट बनेगा, ओपनिंग है four four one one hundred और four four seven four hundred closing है, ठीक है। चलो मैं तुम्हें यहीं बना देता हूँ, चलो गुडविल का अकाउंट ये रहा, बस थोड़ा सा सोच लेना। ये बन रहा है गुडविल का अकाउंट। मुझे बताओ ओपनिंग गुडविल कितनी है, four four one one hundred. बेटा क्लोजिंग कितनी है, फोर फोर सेवन फोर हंड्रेड। और अब आप खुद सोचें बेटा, ड्यूरिंग the year एक नई कंपनी जब एक्वायर की तो उसने टोटल गुडविल के बैलेंस को बढ़ाया होगा ना। जब एक नई कंपनी को अपने साथ मिला लिया तो हमने नई परचेज गुडविल की तो गुडविल का बैलेंस बढ़ा होगा ना। Goodwill on acquisition of Trudeau, Trudeau को खरीदने पर ये गुडविल मिली थी हमें, कितनी थी वो, थर्टी सेवन फोर हंड्रेड। अब आप मुझे बताएं, तो इन दोनों को ऐड करके, इन दोनों को ऐड करोगे तो अल्टीमेटली देखो, अगर तुम लेफ्ट हैंड साइड को ऐड करते हो तो क्लोजिंग ज़्यादा होना चाहिए था, लेकिन क्लोजिंग कम आ रहा है, तो इसका मतलब सीधी सी बात है यहाँ कुछ ना कुछ इस साल इम्पेयरमेंट हुई है, कुछ ना कुछ गुडविल की क्या हुई है, इम्पेयरमेंट हुई है, कुछ ना कुछ गुडविल की इम्पेयरमेंट हुई है। और वो कितनी है, इन दोनों को ऐड करके लेस कर लो भाई, thirty one one hundred, thirty one one hundred की गुडविल की इम्पेयरमेंट हुई है। ये एक नॉन कैश एक्सपेंस है, याद रखना, नॉन कैश एक्सपेंस है, तो ये ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में ऐड होता था, याद है, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में एडजस्टमेंट फॉर्म में ये ऐड बैक हो जाएगा, सब खत्म। तो ये गुडविल की इम्पेयरमेंट भी निकाली। तो ये बच्चों वाले काम है यार, ये तुमने पहले ये लाजमी मैंने क्लास में कराया यार, ये गुडविल का अकाउंट बनाना, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का अकाउंट बनाना, इंक्रीज और decrease in inventory, receivable payable, during the year एक नई सब्सिडरी खरीदी तो क्या होगा, बेची तो क्या होगा, ये सब आपको इनिशियल लेक्चर में बता दिया जाता है यार। क्यों इसका डर, क्यों इसका डर? तो ये गुडविल की इंपेयरमेंट भी निकल आई। अब आप मोटी मोटी चीज़ें गिन लो भाई, आपने मेरे ख्याल से अब सब कुछ कर दिया, आपने प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को निपटा दिया, इससे इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ निमट गई। आपने गुडविल को निपटा दिया तो गुडविल के जरिए बेटा नॉन कैश एक्सपेंस इंपेयरमेंट आ गया। या आपने टैक्स का अकाउंट बनाया तो टैक्स पेड भी आ गया, ठीक है। फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट को भी आपने यहाँ डिस्कस कर दिया, फिर गुडविल भी आपने कैलकुलेट कर दी, ठीक है। अच्छा देखो, अब मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें आसान करने के लिए, आसान करने के लिए, सिंप्लीफाई करने के लिए यूँ क्वेश्चन सामने रख के डिस्कस कर रहा हूँ ताकि ईजी हो जाए। तो मैंने वर्किंग इधर ही कर दी है। अब ये वर्किंग सॉफ्टवेयर पे करना कोई बड़ी बात नहीं है। सॉफ्टवेयर पे यूँ टाइप करके लिखना कैश कंसिडरेशन, फिर लिखना hundred thousand multi, this is not a big deal. और ना इस लेवल पे, ये बुढ़ापे के लेवल पे तुम लोग को ये काम सिखाना ऑब्जेक्टिव है कि टाइपिंग सिखाई जाए। तुम्हें काम सिखाना मकसूद है, स्टैंडर्ड सिखाना मकसूद है, पेपर किस तरह अटेम्प्ट करना है ये सिखाना मकसूद है, डर हटाना मकसूद है, समझ रहे हो? ये नहीं, ये ऑब्जेक्टिव नहीं है कि तुम्हारा हाथ पकड़ के तुम्हारी टाइपिंग सिखाएं, इस चीज़ को समझो।
अब, अब मैं चाहूँ तो मैं फौरन से रिक्वायरमेंट नंबर ए पे जा सकता हूँ, क्योंकि रिक्वायरमेंट नंबर ए में देख लो ना, ये प्री पॉपुलेटेड की तुम लोग जरा एक, एक चीज से, एक मिनट भाई, ये देखो, ये प्री पॉपुलेटेड की, ये प्री पॉपुलेटेड की जरा एक चीज देखो भाई, मैंने प्रॉफिट बिफोर टैक्स तुम्हें तैयार किया मैंने, देखो वो एज इट इज मैं कॉपी करूंगा, डेप्रिसिएशन में कोई गलती नहीं है, उसने एड बैक किया, मैं भी उसको कुछ नहीं छेड़ूंगा। हाँ, फिर ये देखो इसने एक खाली लाइन छोड़ी हुई है, खाली लाइन नजर आ रही है क्या? कोई और नॉन कैश एक्सपेंसेस सोचो है। अभी तुमने एक नया नॉन कैश एक्सपेंस पैदा किया, उसका नाम है इम्पेयरमेंट ऑफ गुडविल। एक नया नॉन कैश एक्सपेंस आपने पैदा किया है जिसका नाम है impairment of goodwill, impairment of goodwill, हाँ राइट। तो इम्पेयरमेंट ऑफ गुडविल मैं इसमें ऐड कर दूंगा नॉन कैश एक्सपेंस में। फिर ये इंक्रीज और डिक्रीज इन इन्वेंटोरी, रिसीवेबल और पेबल की एडजस्टमेंट बच्चों की तरह सिखा दी है, वो मैं करूंगा, सही है, जो तुम्हें लिखी हुई है सब करूंगा। फिर टैक्स पेड का अमाउंट मैंने चेंज करा दिया है, वो मैं करूंगा, तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज तो खत्म हो जाएगी इस तरह। फिर इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में एक मैं इस पीपी, परचेज ऑफ पीपी के बैलेंस को सही करूंगा, क्योंकि देखो मैंने ये निकलवा के दिया है, देखो ये रहा, असल नंबर है six nine seven six six zero, देखो स्क्रीन पे असल नंबर है six nine seven six six zero, ये सही करूंगा। और फिर मैं सही करूंगा बेटा, इधर देखो ये जो है consideration paid for acquisition of Trudeau's, मैंने अपने वॉलेट की एग्जांपल नहीं दी थी आज, हाँ, कि चार लाख रुपए देके, चार लाख का कैश देके, कैश देखो इसमें प्योर कैश देखना है, shares consideration is share exchange, वो कुछ भी नहीं है, उसमें पैसे नहीं है। तो मैंने जो चार लाख का कैश दिया है, चार लाख का कैश दिया है, हाँ, वो एक आउटफ्लो है, और उस कंपनी के अंदर कुछ कॉस्ट कैश ऑलरेडी था ट्वेंटी सेवन थाउजेंड समथिंग का, दिखाता हूँ कितना था, ये था ना ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड का, ये देखो ये रहा। तो ये लेस करके जो नेट अमाउंट है वो मैं इन्वेस्टिंग में दिखा दूंगा। लो भाई प्री पॉपुलेटेड वाला पार्ट हो गया, लेकिन मैं अभी स्क्रीन को चेंज नहीं करना चाह रहा, पहले मैं इसकी थ्योरी के रिक्वायरमेंट्स तुम्हें कराता हूँ जो कि और आसान है। थ्योरी की रिक्वायरमेंट तो इसकी मज़े की है, मज़े मज़े ले लेके खाओ उसको, ठीक है। फिर एक साथ मैं प्री पॉपुलेटेड पे चले जाऊंगा स्क्रीन को शिफ्ट करके, ठीक है, no tension, no tension at all. चलो अब जरा यहाँ देखें, पहले रिक्वायरमेंट नंबर बी इसकी देखो कहाँ गया, रिक्वायरमेंट नंबर बी पे आते हैं, वन टू पे, सॉरी। क्या कह रहा है देखो, एक्सप्लेन, पढ़ो, एक्सप्लेन, यानी अब इस पर बात करनी होगी, हाँ बिल्कुल थोड़ी सी डिस्कशन करनी होगी। The adjustments required to correct the operating and investing activities of the consolidated statement of cash flows for the कबी, कबीलो ग्रुप फॉर द ईयर। अब देखो बात को बड़ा समझो, इसने कहा सिर्फ उन्हीं एडजस्टमेंट्स को एक्सप्लेन करो जो इस सवाल में दी हुई हैं कबीलो ग्रुप की। इसका मतलब ये नहीं है कि कैश फ्लो में जो जो आ सकता है वो कर दो, भाई एक होता है ना कैश फ्लो का जो ओरिजिनल लेक्चर है उसमें 500 चीजें आ सकती हैं, बहुत सारी चीजें आ सकती हैं। तो इसने कहा कि भाई आप सिर्फ इस कंटेक्स्ट में बात करो जो इस क्वेश्चन में चीजें दी हुई हैं, इस क्वेश्चन में जो चीजें दी हुई हैं उनको एक्सप्लेन कर दो कि क्यों इंक्रीज इन इन्वेंटोरी, इसकी एडजस्टमेंट करते वक्त आपने इस चीज को क्यों हटाया, इसको क्यों प्लस किया, उसको क्यों माइनस किया, ये सब चीजें, ठीक है। तो ये 10 मार्क की रिक्वायरमेंट है, ये पहले भी आ चुकी है, बहुत बार आ चुकी है, मेरी इस पे क्लासेस ऑलरेडी रिकॉर्ड हुई हुई हैं, मैंने इस पे पहले भी एक पास्ट पेपर रिकॉर्ड कराया हुआ है, फिर से करवा रहा हूँ, ठीक है। इवन जो हमारा इनिशियल लेक्चर होता है उसमें हम समझाते हैं कैश फ्लो, उसमें भी यही है। तो भाई देखो ये सिंपल आपने ये करके लिखना है, ठीक है। तो अब मैंने आपके लिए आपका टाइम सेव करने के लिए इसको ऑलरेडी टाइप किया हुआ है, सिंपल वर्ड्स में आइए देखें आप, मैंने थोड़ा ज़्यादा लिखा है, आप उससे कम भी लिखोगे तो चलेगा, ठीक है। एग्जामिनेशन के एनवायरनमेंट को सोचो, उस वक्त टेंशन भी होती है, सब होती है, तो उसमें कम भी लिखो तो चलता है। ये देखो सिंपल, इसको वही state the rule apply the rule वाले तरीके। देखो ऊपर क्वेश्चन कॉपी कर लिया, अब देखो सबसे पहले मैंने स्टेट द रूल लिखा है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग डायरेक्ट मेथड से अभी कैश फ्लो नहीं बना रहे, हम इनडायरेक्ट मेथड से कैश फ्लो बना रहे हैं। तो इनडायरेक्ट मेथड में basically we start from profit before tax और हम कैश फ्लो तक जाते हैं, प्रॉफिट से कैश फ्लो तक का सफर तय करते हैं। देखो ये लिखा हुआ है बच्चों वाली, इन इनडायरेक्ट, पहले स्टेट द रूल, पहले general. In indirect method of cash flow we start our working from profit before tax and adjust non cash income and expenses to reach at cash equivalent. एक वन ऑफ द काम ये करते हैं, और भी करते हैं, वन ऑफ द काम ये करते हैं, यानी we start our journey from profit before tax and we end it on cash flow, right. We must, अब इसके लिए हमें क्या करना होगा, आप लोगों को मैं क्लास में हमेशा बोलता था ना कि ऐड, ये चीख चीख के मैं बोलता था add back all non cash expenses. सोचो, क्योंकि नॉन कैश एक्सपेंसेस ने सिर्फ प्रॉफिट को कम किया होगा, असल में पैसे तो जेब से गए नहीं होंगे, तो दोबारा कैश फ्लो तक पहुँचना है तो add back all non cash expenses and less all non cash income, add back all non cash expenses and less all non cash incomes. Okay, चलो देखो यही बात लिखी हुई है, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में लिखनी है, कोई बड़ी इंग्लिश नहीं चाहिए। We must add back all non-cash, all non-cash expenses in profit before tax because they have been deducted while calculating profit before tax. Some example include depreciation, impairment, amortization, loss on disposal, ये सब add back हो जाएंगे, सही है, ओके। इसी तरह और भी नॉन कैश एक्सपेंसेस हो सकते हैं, वारंटी क्लेम्स के जो होते हैं। Now similarly we must we must deduct all non cash incomes, non cash income जिसकी एग्जांपल है गेन ऑन डिस्पोजल या है amortization of government grant, amortization of government grant, amortization of government grants, okay right. अब अप्लाई द रूल पे आओ। चलो अब इस सवाल में जो जो चीज़ें उनको एक एक करके बताते जाओ, इस सवाल में जो जो चीज़ें उनको बताते जाओ। चलो भाई, Firstly, in operating activity, there is a need to add back impairment of goodwill to the profit before tax because it have reduced profit without creating impact on cash flow. Simple. भाई जो impairment expense था, impairment is a non-cash expense. Impairment of goodwill is a non-cash expense. इसने profit को तो गिराया होगा लेकिन ultimately cash flow तो हुआ नहीं, तो दोबारा add back हो जाएगा, सही है। Then उसके बाद फिर इसने क्या बोला, टैक्स की फिगर। इन्होंने जो टैक्स की फिगर आपको दी हुई थी, इन्होंने जो, इन्होंने क्वेश्चन में लिखा होता बेटा आपने अभी पढ़ा है यार, टैक्स पेड, इसने टैक्स एक्सपेंस को ही टैक्स पेड कर दिया था, जबकि ऐसा होता नहीं है। टैक्स पेड अलग नंबर होता है, टैक्स एक्सपेंस अलग होता है, याद है ना। और नॉर्मली कंपनी पिछले साल का टैक्स इस साल पे कर रही होती है और इस साल का टैक्स अगले साल पे कर रही होती है। तो जब आप टैक्स का अकाउंट बनाते हो तो उसमें करंट टैक्स और डेफर टैक्स दोनों को लेते हो। तो इस बार डेफर टैक्स भी था, फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट, वो आप एक्सप्लेन करें, पढ़ो। Secondly, the tax figure to be included in the operating activities should be the amount of tax paid, tax paid to the tax authority. देखो, hence there is a need to adjust tax expense figure because in this figure deferred tax which arise on fair value of increased plant and equipment had been included. देखो बेटा, हम कैश फ्लो में, सुनो सुनो आराम से, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में जरा नीचे जाते हैं तो कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन आते हैं, उसके नीचे लाइन आइटम्स आती हैं, नहीं प्योर टैक्स पेड आता है, टैक्स पेड जो असली पैसे टैक्स डिपार्टमेंट को दिए, प्लीज मेरी तरफ, जो असली पैसे टैक्स डिपार्टमेंट को दिए वो लेते हैं इसमें, ठीक है, जो असली पैसे टैक्स डिपार्टमेंट को दिए वो लेते हैं, राइट, ओके। अब मेरी बात सुने, तो इसने बेचारे ने सिर्फ टैक्स एक्सपेंस को ही टैक्स पेड बना दिया, तो हमने कहा यार हमें अलग से टैक्स पेड कैलकुलेट करना होगा, और टैक्स पेड कैलकुलेट करने के लिए we need to make the tax account, और उसमें टोटल टैक्स होता है defer tax plus current tax. तो हमने फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट का भी इंपैक्ट लेना था, क्योंकि फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट पर भी डेफर टैक्स अराइज होता है। Fair value adjustment is like revaluation, वही बातें लिखी हुई हैं, सही है। Now similarly there is a need to adjust the movements, very good, in the inventories, trade receivables and trade payables. Okay, ये क्यों एडजस्ट करने की जरूरत है? बिकॉज, बिकॉज एग्जामिनर, मैं बोल, मैं बोल रहा हूँ सुनो, इसकी और तफसील भी लिख सकते थे आप। Because examiner has just taken opening and closing balances.
Accountant has just taken opening and closing balances to calculate the movement, and in the closing balance there is a new subsidiary. In closing balance the inventory receivable and payable balances are also included with that new subsidiary balance, so they need to be removed. So they need to be removed. सही है, ये लाइन इसमें ऐड कर सकते हो। फिर बोलो यार अभी तो समझाया था ऊपर कि आप उसने बेचारे ने डायरेक्ट ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंसेस के डिफरेंस से डायरेक्ट इंक्रीज और डिक्रीज निकाल लिया, लेकिन जब ड्यूरिंग द ईयर एक नई सब्सिडरी खरीदी गई, सोचो ड्यूरिंग द ईयर एक नई सब्सिडरी खरीदी गई तो उसने आकर इन्वेंटरी, रिसीवेबल और पेबल के बैलेंसेस को बढ़ा दिया होगा ना। तो अब आप जो इंक्रीज और डिक्रीज निकाल रहे होगे ये नॉर्मल ट्रेडिंग की वजह से डिफरेंस नहीं आ रहा, बल्कि एक सब्सिडरी खरीदी जाने की वजह से भी डिफरेंस आ रहा है। तो सब्सिडरी खरीदने वाले डिफरेंस को रिमूव करना है, सब्सिडरी के बाय करने की वजह से जो, जो इन्वेंटरी रिसीवेबल के बैलेंसेस चेंज हुए हैं उनको रिमूव करना, वो हमने कर दिया। Then moreover in investing activities of cash flow acquisition of Trudeau's. Yes, आप एक चलती हुई कंपनी खरीद रहे हो, ये इन्वेस्टमेंट है। एक चलती हुई सब्सिडरी खरीद रहे हो, वो एक इन्वेस्टमेंट है, तो उसका भी आउटफ्लो दिखाना है। लेकिन हाँ, उस कंपनी के अंदर should be included as an outflow, but there is a need to remove, there is a need to remove non-cash transactions which are involved during acquisition. बिल्कुल सिर्फ प्योर कैश फ्लो लेना है। खरीदते वक्त आपने शेयर्स भी दिए हैं, याद करो दो तरह की कंसिडरेशन दी है खरीदते वक्त, जागो, दो तरह की कंसिडरेशन दी है, एक कैश और एक शेयर्स। तो शेयर्स कंसिडरेशन दर हकीकत शेयर एक्सचेंज है, शेयर्स कंसिडरेशन दर हकीकत शेयर एक्सचेंज है भाई। तो शेयर एक्सचेंज में तो कोई कैश आउटफ्लो हुआ ही नहीं ना, तो वो नहीं लेंगे, वो नहीं लेंगे, सिर्फ जो कैश कंसिडरेशन दी है वो लेंगे, ठीक है। फिर एक और बात सुनो, देखो ये बात मैंने यहाँ एक्सप्लेन भी कर दिया। फिर ये एक बात सुनो, वो वॉलेट वाली एग्जाम्पल, चलती हुई कंपनी 4 लाख में खरीदी थी ना, 4 लाख का कैश दिया था, 4 लाख का कैश दिया था, लेकिन उसके अंदर already two four something, twenty four something का एक ऑलरेडी कैश मौजूद था, तो वो डिफरेंस लेके नेट आउटफ्लो लेंगे। सही है, ये बात यहाँ समझाइए, पढ़ो, कोई मुश्किल नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है, डरते रहो वरना डरते रहो, जाओ डरो, मैं क्या करूँ। Just after acquisition of Trudeau's, just after acquisition of Trudeau's, the cash balance existing on acquisition should be treated as a cash addition to the group, and the cash paid to is therefore shown net of, net of, net of, net of cash and cash. ये रहा, ये वही बात है यार जो वॉलेट की एग्जांपल दी थी।
चलो अब पीपीई के अकाउंट को समझा दो। पीपीई के अकाउंट में मेरे प्यारे बच्चों, पीपीई का अकाउंट के अंदर हमें प्योर पैसे निकालने थे, पैसे वो अमाउंट निकालना था जो कैश एडिशन का। तो भाई इस साल जो अकाउंट मूव हुआ ना, पीपीई का अकाउंट मूव हुआ बिकॉज ऑफ न्यू सब्सिडरी। जब नई सब्सिडरी आई तो अपने साथ पीपीई लेकर आई, जब नई सब्सिडरी आई तो अपने साथ पीपीई लेकर आई, लेकिन उसके पैसे हमने एक साथ पे कर दिए थे, वो एक सब्सिडरी खरीदते वक्त अलग से नहीं दिए थे, तो वो कोई कैश फ्लो नहीं है, वो कोई कैश फ्लो नहीं है, तो उसको अलग से दिखा के फिर रिमेनिंग निकालना है। The cash paid to acquire property, plant and equipment during the year must exclude, must exclude, याद करो बैलेंसिंग फिगर निकालते हुए लेस किया था, बैलेंसिंग फिगर अभी दिखाता हूँ बल्कि account. The effects of the acquisition of Trudeau company, it must be noted that the initial recognition of the non-current asset is not a cash flow for Kabilo Group. Yes, क्योंकि आपने जब इनिशियल वो प्रॉपर्टी वो सब्सिडरी खरीदी तो उसके अंदर साथ साथ जहेज में ही मिल गया, उसके अंदर वो सब्सिडरी अपने साथ ही पीपी लेकर आ गई और पेमेंट एक साथ पूरी हो गई थी। तो अब इस पीपी का कोई कैश फ्लो नहीं दिखाएंगे। ये जो, ये जो सब्सिडरी खरीदने के साथ जो पीपी मिला है ना प्रॉपर्टी, वो कोई सेपरेट कैश फ्लो नहीं है। अब देखो ये जो बात लिखी है ना इसको पढ़ लो, याद करो मैं हमेशा जब भी कैश फ्लो पढ़ाता हूँ ना कंसोल, तो मैं एक सर्कल बना के पढ़ाता हूँ, ये पी और एस का, पी कंपनी और एस कंपनी। तो हम क्या कर रहे होते हैं बताऊँ, हम हमेशा सिर्फ वही कैश फ्लोज कंसिडर करते हैं। मेरी बात को सुनना, जब हम ग्रुप यानी कंसोलिडेटेड, कंसोलिडेटेड कैश फ्लो पढ़ रहे होते हैं, कंसोलिडेटेड कैश फ्लो पढ़ रहे होते हैं, तो सिर्फ वही कैश फ्लोज हमारे काम के होते हैं जिसकी वजह से ग्रुप में पैसा आए या ग्रुप से बाहर निकले। याद है, ग्रुप से बाहर निकले। तभी मैंने अभी ऊपर क्या बोला कि पेरेंट कंपनी ने जब एस कंपनी को खरीदा ना तो उनके शेयर होल्डर्स को 4 लाख का कैश दिया, 4 लाख का कैश दिया तो 4 लाख का कैश गया, लेकिन वो सब्सिडरी हमारे साथ आके मिली तो कुछ पैसे आ भी गए, तो नेट अमाउंट जो ग्रुप से बाहर गया वो लेना है। तो यही बात यहाँ लिखी हुई है, देखो यही बात लिखी हुई है, बल्कि सर्कल बना के पहले आपको समझाया भी है। Another reason for adjusting the statement of Kabilo's group cash flow is that since the net assets of Trudeau's company will be consolidated, the effects of the acquisition must be eliminated so that the movement on the assets and liabilities reflect only, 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 only cash flows incurred by the group during the year. क्योंकि हमें हर काम ग्रुप के पॉइंट ऑफ व्यू से करना है। ये पहले 10 मार्क्स थे, ये पहले 10 मार्क्स थे। अब मेरी बात सुनो, तुम वैसे बेसिक फॉर्म में लिख भी सकते हो, ऐसे भी नहीं हो, इतने बुरे भी नहीं हो, लेकिन एग्जाम में कम भी लिखो यार, इस पेपर में लोग सेवेंटी मार्क्स सॉल्व करके आ रहे हैं, पास हो जाते हैं। पूरा तो आजकल बच्चे कर भी नहीं सकते, बहुत कम बच्चे पूरे हंड्रेड मार्क्स करते हैं, वरना टाइम मैनेजमेंट का इशू है और तुम लोग मॉक करते नहीं हो ज़्यादा, मुझे पता है तुम्हारी हरकतें। तो मॉक नहीं करते तो पूरे हंड्रेड मार्क की प्रैक्टिस भी नहीं होती और एक्स्ट्रा टाइम एक ही सवाल पे लगा देते हो। तो जो लोग सेवेंटी फाइव एट्टी का करके आ रहे हैं वो भी पास हो जाते हैं भाई, ये रूटीन मैं रिपोर्ट बता रहा हूँ आपको। तो लीनियंट चेकिंग होती है, कोई ऐसी हार्ड और पूरा एज it is ऐसा लिख भी नहीं सकते, ये तो अभी क्लास के पर्पस के लिए पढ़ रहे हो। अच्छा, अब एक और रिक्वायरमेंट भी थ्योरी की है, वो तो बिल्कुल जनरल रिक्वायरमेंट है, दैट इज जनरल रिक्वायरमेंट, वो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड उसने दी हुई है। चलो मैं आपको बताता हूँ, वो पहले ये पढ़ो, ये उसका सवाल है, ये उसका सवाल है, देखो आ जाओ, यानी ये उसकी डिस्कशन है। पहले देखो, the Kabilo group has a number of financial instrument present within the consolidated statement of financial position. सुनो, some group, some group entities which had the surplus cash resources had acquired debentures in other non-group, non-group यानी बाहर मार्केट में, मार्केट में एंटिटीज टू इंक्रीज रिटर्न्स। सीधी बात है भाई, एक मिनट सुनो, आज अगर मैं अपने ग्रुप को भी छोड़ो यार, आज अगर मैं किसी और इदारे के डिबेंचर्स खरीद रहा हूँ तो मैं उनको लोन दे रहा हूँ ना, लोन देने का मतलब मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, तो यहाँ ये इन्वेस्ट, इससे मुराद है इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, बदले में मुझे सूद मिलेगा, इंटरेस्ट इनकम मिलेगी, तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में जाएगा। आप कहीं भी इन्वेस्टमेंट करते हो, आप कहीं भी इन्वेस्ट, सिर्फ इतने की बात कर रहा हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक देखो यार, डिबेंचर्स खरीदने का मतलब एक होता है डिबेंचर्स बाय करना, तो डिबेंचर्स बाय करने का मतलब, डिबेंचर्स बाय करने का मतलब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन को लोन दे रहे हो, यानी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो बदले में इंटरेस्ट इनकम रिटर्न मिलेगा, तो ये इन्वेस्टिंग कैश फ्लो है, सही है, इन्वेस्टमेंट का कैश फ्लो है। अब आ जाओ, other group entities had raised finance by issuing bonds. अब अगर आप खुद बॉन्ड इशू कर रहे हो, यानी आप बॉन्ड इशू करने का मतलब आप लोन नोट इशू कर रहे हो, तो अगर आप लोन नोट इशू कर रहे हो इसका मतलब आप लोन ले रहे हो, लोन ले रहे हो, तो लोन लेना हमेशा फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आता है, ये फाइनेंसिंग में आएगा भाई। लोन लेना हमेशा कहाँ आता है? फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आता है, ये फाइनेंसिंग में डाल देंगे, क्या मुश्किल है, अभी बता देते हैं, सही है। अच्छा फिर कबीलो ने खुद, कबीलो खुद, कबीलो जो अभी पेरेंट है, finance the acquisition of Trudeau's by acquiring a bank loan, सही है। आपको ये एक्विजिशन finance करनी थी, आपको यहाँ इस कंपनी को एक्वायर करना था, आपने इसके लिए भी लोन लिया, लोन लिया, लोन लिया, लोन लिया मींस फाइनेंसिंग एक्टिविटीज, लोन लेना वाला कैश फ्लो, ये भी फाइनेंसिंग है, ये भी फाइनेंसिंग में जाएगा भाई, सिंपल। कबीलो कम, वो है very good, very good. Kabilo company has also an overdrawn bank balance at thirty first December X five. The overdrawn bank balance fluctuates regularly and in funds balance of, सही है। ओवरड्राफ्ट कहीं भी नहीं आता कैश फ्लो में, कैश एंड कैश, यार ओवरड्राफ्ट इसका पार्ट होता है, याद है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट होता है, ओवरड्राफ्ट इसका पार्ट होता है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। याद करो अपनी बचपन की कैश फ्लो भाई, ओवरड्राफ्ट का मतलब ही बैंक बैलेंस है, और बैंक बैलेंस के जरिए तुम एंड में टाई करते थे, याद है, एंड में टाई करते थे, भूल गए।
भाई आप ईयर एंड पर जब कैश फ्लो खत्म हो जाती थी, तीनों एक्टिविटीज खत्म होती थी, याद है? तीनों एक्टिविटीज जब खत्म हो जाती थी तो उसके बाद तुम टाई करते थे ना, चेक करते थे कैश फ्लो सही हुई गलत हुई, तुम्हारी कैश फ्लो सही हुई या गलत हुई, याद है? तो उसमें बैंक बैलेंस और भाई जो पैसे उस वक्त ड्रॉ में पड़े होते थे कैश वो भी लेते थे, और जो बैंक में पड़े हुए होते थे तो बैंक बैलेंस कभी कभार नेगेटिव भी तो होता था ओवर ड्रॉन। तो ओवर ड्रॉन किसी भी एक्टिविटी में नहीं आता, बस वो तो एंड में टाई करने के लिए आता है ना, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का हिस्सा है ना। तो ओवरड्राफ्ट किसी भी एक्टिविटी में नहीं आएगा, वो तो टाई होते, वो टाई होने में यूज होता है, याद है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के पैकेट में। तो बस ये बात करनी है, खुले पैसे पड़े उठाओ उठाओ, ये तो भरने वाले पैसे थे, भरने वाले पैसे थे ये, ये छह मार्क के भरने वाले पैसे हैं भाई। अब क्या करूँ, ये भी नहीं हो रहा तुम लोगों से। ओके, अब देख लो यार, इसमें पहले इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग एक्टिविटीज की बेसिक डेफिनेशंस भी आएंगी। हाँ ये रहा, ये छह मार्क की रिक्वायरमेंट है, सिक्स मार्क्स। चलो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, पहले इसकी रिक्वायरमेंट पढ़ लो। Advise the financial controller as how the various financial instruments including the overdraft should be presented in the consolidated statement of cash flows. यानी जो ऊपर अभी गुफ्तगू की, वैसे तो मैंने ऊपर ही बता दिया कहाँ कहाँ जाएगी। चलो पहले state the rule. Investing activities are those activities which are intended to generate future incomes और फ्यूचर कैश फ्लो। सीधी बात है, आज अगर आपने फिक्स एसेट में इन्वेस्ट किया, किसी प्रॉपर्टी में करा तो फ्यूचर में रेंट कमा के दे रहा होगा। आज आपने किसी लोन नोट में इन्वेस्ट किया तो फ्यूचर में इंटरेस्ट इनकम आ रही होगी। किसी और इदारे के ऑर्डिनरी शेयर्स में इन्वेस्ट किया तो फ्यूचर में कैपिटल गेन हो रहा होगा या फ्यूचर में डिविडेंड मिल रहे होंगे। तो ये बेसिक डेफिनेशन है। And leads the business expenses like purchase of property, plant and equipment is classified as under investing activity. Definition है बस। फाइनेंसिंग एक्टिविटीज की डेफिनेशन मैं हमेशा बचपन में पढ़ाता था, आज फिर पढ़ाता हूँ। चलो, financing activities are those activities which changes the financing financing structure of the organisation. चलो समझाता हूँ, ये देखो, ये देखो, ये समझाता हूँ, इधर देखो, ये देखो, इदारे का फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर होता है ये इक्विटी प्लस डेट। ये there are two there are two major sources of finance, equity and debt. सही है। तो हर वो कैश फ्लो जो इस फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर की शक्ल चेंज कर दे वो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आएगा। समझाऊं, जैसे अगर आप नए शेयर इशू करते हो, नए ऑर्डिनरी शेयर इशू करते हो तो शेयर कैपिटल और शेयर प्रीमियम बढ़ता है ना, तो आपकी ये इक्विटी बढ़ेगी, आपकी ये इक्विटी बढ़ेगी। देखो इक्विटी की शक्ल चेंज हो रही है, इक्विटी की शक्ल चेंज हो गई तो हाँ फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आएगी। नंबर टू, आप नया लोन लेते हो, नया लोन लेते हो तो ये डेट आपका बढ़ जाएगा, ये डेट बढ़ जाएगा, हाँ।
तो ये जब डेट बढ़ जाएगा तो फिर से, फिर से, फिर से आपकी कैपिटल स्ट्रक्चर की शक्ल चेंज हो गई, फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर की शक्ल चेंज हो गई, तो फाइनेंसिंग में आएगा। इसी तरह आप लोन रीपे करते हो, डेट रीपे करते हो, तो आपके लोन्स कम हो जाएंगे ना, आपके अल्टीमेटली ये स्लैश कम हो जाएगा डेट। तो जब डेट कम हो जाएगा तो वंस अगेन आपकी फाइनेंसिंग की शक्ल चेंज, फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर की शक्ल चेंज हो गई, शेप चेंज हो गया, हाँ ये भी आएगा फाइनेंसिंग एक्टिविटी। इसी तरह आप याद करो एक चौथा मशहूर, ऑर्डिनरी डिविडेंड्स पे करते हो। Ordinary dividends are paid from retain earning, retain earning equity का हिस्सा है। ऑर्डिनरी डिविडेंड आप पे करते हो तो वो रिटेन अर्निंग है से है, और वो, वो किसका हिस्सा है, वो रिटेन अर्निंग जो है ना बेटा वो इक्विटी का हिस्सा है। तो ऑर्डिनरी डिविडेंड पे करोगे तो अल्टीमेटली आपके इदारे की इक्विटी कम हो रही है। तो वंस अगेन देखो शक्ल चेंज हो रही है ना। तो ये मशहूर मशहूर मोटे मोटे कैश फ्लोज मैंने याद दिला दिए। तो ये जो मोटे मोटे कैश फ्लोज टीचर और हम आप लोगों को लिखवाते हैं ना बेटा, वो उसके पीछे जो लॉजिक है ना वो ये डेफिनेशन है कि हर वो कैश फ्लो, हर वो कैश फ्लो जो फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर का शक्ल चेंज कर दे, फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर का शेप चेंज कर दे, फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर का शेप चेंज कर दे। ये पढ़ लो। Financing activities are those activities that, that change, which changes the financing structure of the organization. Okay, now apply the rule. ये लोग खाओ, enjoy करो, ये मार्क्स नीचे एप्लीकेशन आ गई। फर्स्टली इशू ऑफ बॉन्ड्स, मैंने पहले ही तुम्हें बोला था जो हमने बॉन्ड्स इशू करने का मतलब जो हमने लोन लिया है, लोन लिया है तो वो बैंक बोरोइंग्स की तरह है और it should go in financing activities बता दिया। फिर एक चीज़ इसमें गायब है, ठहरो, हाँ मैं लिख देता हूँ यहाँ, याद है एक इसने डायरेक्ट इशू ऑफ लोन, मैंने यहाँ इशू ऑफ बॉन्ड्स लिख दिया है। एक और चीज़ थी, हम डिबेंचर्स में इन्वेस्ट कर रहे थे, याद है हम डिबेंचर्स में इन्वेस्ट कर रहे थे नॉन ग्रुप एंटिटीज के। Investment in debentures are intended to generate future, investment in debentures are intended to generate future, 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 सुने मेरी तरफ देखें, future interest cash flows. That's why it will be part of investing activities, part of investing activities. सही है, ये मैंने उसमें टाइप नहीं करा था, भूल गया था, ठीक है, ये, ये ज़रूर लिखना है, मैंने आपको ऊपर लेक्चर में बताया था। तो भाई एक, एक होता है डिबेंचर्स का खरीदना, एक होता है डिबेंचर्स का बाय करना, बाय करना, डिबेंचर्स का बाय करना मेरे बच्चों, बाय करना, और एक होता है डिबेंचर्स इशू करना। तो डिबेंचर्स बाय करोगे तो वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आएगा, और डिबेंचर्स इशू करोगे या बॉन्ड्स इशू करोगे, बॉन्ड्स इशू करोगे तो वो आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में आएगा, सही है। अब आखिरी चीज़ भाई, बैंक ओवरड्राफ्ट जो है ना, बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट बेटा वो एंड में टाई करने के लिए एंड में यूज होता है, वो सेपरेट कहीं नहीं आता, तो पढ़ लो। Secondly the bank overdraft, secondly the bank overdraft should be classified as cash and cash equivalent, यानी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के पैकेट का हिस्सा है और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट से एंड में कैश फ्लो टाई होती है, because the bank balance can be both positive as well as negative, मैंने बताया था प्लस माइनस होता है। So it's justified that overdraft is considered as important to cash management of the business on a regular basis. वो तो अपने कैश का ही हिस्सा है, सही है। अब एक लाइन, एक लाइन इसमें आप और ऐड कर सकते थे, वो एग्जामिनर ने भी की है, मैंने यहाँ नहीं की, कि अगर कभी कोई इदारा ऐसा है ना जो बैंक ओवरड्राफ्ट को परमानेंट बेसिस पे ले ले, वैसे ऐसा होता नहीं है, अगर कोई इदारा ऐसा है जो बैंक ओवरड्राफ्ट को, जो बैंक ओवरड्राफ्ट को परमानेंट बेसिस पे ले ले, कोई इदारा ऐसा है जो बैंक ओवरड्राफ्ट को परमानेंट बेसिस पे ले ले, परमानेंट बेसिस पे यानी बैंक ओवरड्राफ्ट को चेंज ही ना करे, रखे रखे, यानी उसको लॉन्ग टर्म लोन की तरह करे, तो फिर वो फाइनेंसिंग में आ सकता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। उसके पीछे वजह बताऊं यार, बैंक ओवरड्राफ्ट एक अर्जेंट सर्विस होती है, बैंक ओवरड्राफ्ट एक अर्जेंट सर्विस होती है जो अचानक से हम बैंक से लेते हैं तो वो महंगी होती है। बैंक ओवरड्राफ्ट का नॉर्मली इंटरेस्ट रेट बहुत हाई होता है, तो लोग लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए कभी भी बैंक ओवरड्राफ्ट को नॉर्मली एक अकलमंद आदमी तो यूज नहीं करेगा, सही है। इसलिए जनरल डिस्कशन में ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी का हिस्सा हो ही नहीं सकता, ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का हिस्सा है, बस दैट्स इट। तो ये नॉर्मल किसी भी एक्टिविटी में नहीं आएगा। तो ये सारी बातें आपने बतानी थी, ये आपके सामने ये एक लाइन मैंने लिखी नहीं थी, वो मैंने अलग से ऐड कर दी, सही है। ओके जी, तो अब हम मूव कर रहे हैं, अब हम मूव कर रहे हैं अपने वो प्री पॉपुलेटेड वाले एरिया की तरफ, प्री पॉपुलेटेड वाले एरिया की तरफ। अगर आप चाहो और क्वेश्चन आपके पास नहीं है, सुनो, तो उसकी तस्वीर खींच के एक पिक्चर ले लो, मेरी इस, इसी को रिवाइंड करके पिक्चर ले लो और फिर अपने सामने रख लो, या आप वैसे प्रिंट आउट निकाल सकते हो नेट से, जो भी है अपने सामने रखना चाहो क्वेश्चन तो देख सकते हो, ठीक है। आपके पास सारे नंबर्स हैं। अब ज़रा सुने देखें, ये इस तरह एग्जामिनेशन में आपको ये प्री पॉपुलेटेड वाली शीट गिवन होगी, मैंने इसको एक्सेल पे बना ली है, ठीक है, बिल्कुल इसी तरह गिवन होगी। अच्छा, लेकिन ये जो हेडिंग्स मैंने डाली है ना, सुनो, <clears throat> ये वर्किंग कैपिटल की, एक्विजिशन की और ये रिवाइज की, देखें ये हेडिंग्स हमें खुद डालनी होगी, ये हेडिंग्स हमें खुद डालनी होगी। बाकी हाँ, ये सारा डाटा आपको गिवन होगा, बाकी सारा डाटा आपको मेरे प्यारे बच्चों गिवन होगा। ओके, अब भाई देखो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कोई एडजस्टमेंट नहीं थी ना, तो इसको एज इट इज ठक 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 ये लो, ये कॉपी कर लिया, ठीक है, इसको एज इट इज कॉपी कर लिया, इसमें कोई मसला नहीं था। डेप्रिसिएशन की भी कोई एडजस्टमेंट नहीं थी, तो इसको भी एज इक्वल टू लिखा, ठक ठक ठक, इसको कॉपी कर लिया। अब एक इम्पेयरमेंट की एडजस्टमेंट थी, एक इम्पेयरमेंट की एडजस्टमेंट थी, इम्पेयरमेंट की एडजस्टमेंट थी। यहाँ मैंने देखो नाम लिखा हुआ है, इम्पेयरमेंट का नाम मैंने खुद लिखा है, ये मैंने खुद लिखा है। बताओ इम्पेयरमेंट की एडजस्टमेंट कितने की थी? इम्पेयरमेंट की एडजस्टमेंट थी, इम्पेयरमेंट का अमाउंट था हमारे पास, अल्लाह खुश रखे, thirty one one hundred, thirty one one hundred का अमाउंट था, थर्टी वन वन हंड्रेड का अमाउंट था। और इम्पेयरमेंट एक <laughs> नॉन कैश एक्सपेंस है तो एड बैक हो जाएगा, सही है, ऐड कर लिया। अब भाई साहब ये तीन चीज़ें इंक्रीज इन इन्वेंटोरी ऑलरेडी ये तीनों इंक्रीज हो रही हैं। और अब याद करो बेटा, इस पर तफसील से लेक्चर दे चुका हूँ। <coughs> आपके पास जो आपने जो सब्सिडरी बाय की थी वो अपने साथ इन्वेंटोरी, रिसीवेबल और पेबल लेकर आई, तो वो क्लोजिंग बैलेंस के अंदर शामिल हो गई होगी। तो आप जब क्लोजिंग बैलेंस से निकालोगे तो ऑटोमेटिकली इंक्रीज का अमाउंट कम हो जाएगा, ऑटोमेटिकली इंक्रीज का अमाउंट कम हो जाएगा। तो अब देखो ये ऑलरेडी नेगेटिव में है और इसको मुझे कम करना है तो सामने पॉजिटिव लिखूंगा। तो इन्वेंटोरी के लिए लिखूंगा two five six eight hundred, याद है two five six eight double zero. Receivables के लिए था टू टू जीरो प्लस में ही लिखूंगा क्योंकि वो ऑलरेडी माइनस में है तो कम करने। और पेबल के लिए मुझे लिखना होगा नेगेटिव में, पेबल के लिए नेगेटिव में लिखना होगा one seventy five four hundred क्योंकि वो ऑलरेडी प्लस में है, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ साइड पे देखो इसका नेट इफेक्ट निकालता हूँ। ऑब्वियसली बात है इन दो चीज़ों को सम करना होगा, इन दो चीज़ों को सम करना होगा, शिफ्ट करा, ठीक है, फिर इसको सम करना, इनको सम कर लिया, फिर <clears throat> इन दोनों को सम करना होगा। देखो देखो देखो, डरो नहीं, डरो नहीं, डरने का नहीं, डरने का नहीं बेटा, डरने का नहीं, प्लीज। देखा इंक्रीज इन ट्रेड पेबल अब हकीकत में डिक्रीज बन गया है, हकीकत में अब वो डिक्रीज बन गया, अब वो डिक्रीज बन गया है। मैं यहाँ जाके इसका नाम भी चेंज कर देता हूँ, ठहरो, यहाँ जाके इसका नाम भी चेंज हो जाएगा। अब ये हकीकत में डिक्रीज बन चुका है जो ऑफिशियली है ना, ठीक है। अब चलो अब हम देखते हैं कि आपके पास कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशंस कितना आया, ऊपर से लेके चलते हैं ना, one five one five double zero two six zero. अब इसमें से लेस होगा टैक्स पेड। बेटा मैंने वर्किंग सारी वहाँ दूसरी स्क्रीन पे की हुई थी, ठीक है, दूसरी स्क्रीन पे की हुई थी। अब मैं वापस से वर्किंग यहाँ नहीं कर रहा, टाइम वेस्ट होगा यार। दूसरी स्क्रीन पे की हुई होगी, तुम लोग रिवाइंड करके देख सकते हो, ठीक है। तो टैक्स पेड का जो अमाउंट हमने निकाला था ना वो था बेटा कितना था बताऊँ, four one three two hundred था, four one three two hundred था। मैं डायरेक्ट इस वाले कॉलम में लिख रहा हूँ four one three two hundred, और पेड है तो नेगेटिव में लिख रहा हूँ, ठीक है, four one three two hundred. देखो याद है वो सही अमाउंट जो मैंने निकाला था। चलो अब ये आपके पास आ जाएगा, अब ये आपके पास आ जाएगा। देखो एक मिनट, इन दोनों को नेट ऑफ करते हैं, Cash inflow from operating activities, सही है, net cash flow from operating activities आ गया 1087060, ठीक है। अब <coughs> अब आखिरी चीज है भाई सुनो, अब इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में नॉन करंट एसेट की परचेज का आउटफ्लो आता है, डिस्पोजल का इनफ्लो आता है, इसके अलावा सारे इन्वेस्टमेंट कैश फ्लोज आते हैं। तो बेटा इस बार नॉन करंट एसेट, मेरे प्यारे बच्चों इस बार नॉन करंट एसेट बिका तो नहीं था ना, इस बार नॉन करंट एसेट नहीं बिका था, लेकिन खरीदा तो था ना। तो बेटा जो खरीदने का असल अमाउंट था ना वो कितना था बताऊं, 697660, ये वर्किंग से कराया था, 697 मैं लिख रहा हूँ यहाँ, 697660, ठीक है, 697660 का आउटफ्लो था। और बेटा जरा इधर देखो, इधर देखो, अब जरा सुनना इधर <coughs> याद करो आपने एक चलती हुई कंपनी खरीदी थी, ट्रू ट्रूडोज, याद है, चलती हुई कंपनी खरीदी थी, तो उसमें आपने कुछ पैसे भी दिए थे, तो आपने कितने दिए थे बताऊं, 4 लाख दिए थे, 4 लाख माइनस अंदर ऑलरेडी कुछ कैश मौजूद था, 4 लाख माइनस अंदर कैश कितना मौजूद था बताऊं, two four nine, twenty four nine hundred, twenty four nine hundred ये था, ठीक है। तो अब मेरे प्यारे बच्चों इधर आ जाओ, ये निकाल लेते हैं, इक्वल टू 375 100, 375 100 का आउटफ्लो, हाँ परचेज किया है, परचेज किया है तो आउटफ्लो होगा, सही है। तो सब सब्सिडरी का ये आउटफ्लो था। तो देखो बेटा ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज के दो आउटफ्लोज हो गए, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज के दो आउटफ्लोज हो गए। अब चलो इसको भी नेट कर लेते हैं, ये आ गया 1072760। तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज के आउटफ्लो आ गए आपके पास, सही है। तो यूं आपके पास, यूं आपके पास रिवाइज्ड बेटा रिवाइज्ड ऑपरेटिंग एक्टिविटीज भी तैयार हो गई और रिवाइज्ड इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज भी तैयार हो गई, ठीक है। रिवाइज्ड ऑपरेटिंग एक्टिविटीज भी तैयार हो गई और रिवाइज्ड इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज भी तैयार हो गई, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, तुम लोग के जहन में ये आ रहा होगा भाई ये तो एक सेकंड में हो गया, नहीं भाई नहीं, ये एक मिनट में नहीं हुआ। असल महंगा काम था इसकी वर्किंग्स, भूल गए, जो मैंने टैक्स का अकाउंट बनाया, जो मैंने पीपीई का अकाउंट बनाया, जो मैंने फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट के ऊपर बात की, जो मैंने गुडविल की कैलकुलेशन की, वो सब आपने वो सारी वर्किंग्स एग्जाम में करनी है। मैंने उन सारी वर्किंग्स को वहीं करा दिया था, मैंने उन सारी वर्किंग्स को उसी शीट पे करा दिया था। असल में वो इसके नीचे आपने करनी होती है, यहाँ एक्सेल पे वर्किंग्स करनी होगी। और वर्किंग्स के देखो मैंने अपनी एग्जाम टेक्निक की क्लास में बोला भी था कि वर्किंग्स के ऊपर रेफरेंस देनी होगी, यानी अगर एक चीज़ वर्किंग 1 से आई है तो वर्किंग 1 उसके साथ लिखो। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये एक्विजिशन ऑफ प्रॉपर्टी आई है वर्किंग 1 के थ्रू, तो यहाँ ब्रैकेट में आगे वर्किंग 1 लिख देना, सही है। कोई चीज़ वर्किंग 2 के थ्रू आई है तो वर्किंग 2 वर्किंग 3 इस तरह लिख देना। बहरहाल मेरे प्यारे बच्चों अब ये जो मैंने वर्किंग्स मैंने वर्किंग्स आपको वहीं करा दी है, वो आप अब ये क्वेश्चन आप फिर से एक बार करना, एटलीस्ट सिर्फ सिंपल बोलूँ, इसकी थ्योरी नहीं करो, चलो थ्योरी तो इसकी बहुत सिंपल थी यार, इतनी मुश्किल नहीं थी। इसका प्रैक्टिकल, कुछ बच्चे मुझे कहते हैं कि यार हम लोग अभी ज़रा ये वाला जो एरिया है कौन सा प्री पॉपुलेटेड वाला, वो हम उस, उसमें इतने रवा नहीं है। तो मैं उनको हमेशा बोलता हूँ कि जो क्वेश्चंस मैंने भी कराए हुए वो भी वापस करो, सिर्फ प्री पॉपुलेटेड वाला एरिया ही वापस कर लो। तो ये प्री पॉपुलेटेड वाला एरिया इसका वापस कर लेना, कोई मुश्किल नहीं है भाई, कोई मुश्किल ही नहीं है। एग्जाम ऊपर नेट पे इसका पूरा सवाल मौजूद है, नेट पे आपका इसका क्वेश्चन मौजूद है, आप जैसे ही अपना आईडी पासवर्ड डालेंगे आपको ये सवाल एक्सेस हो जाएगा। तो ये कम से कम प्री पॉपुलेटेड वाला area with workings, with workings, जो वर्किंग मैंने वहाँ पेन से नहीं कर रहा था वो आप इस पर ज़रूर करें, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ भी टी अकाउंट भी बना के कर सकते हैं, और टी अकाउंट की जगह आप उसको कॉलम फॉर्म में करना चाहें तो भी कर सकते हैं, कॉलम फॉर्म में भी करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसे टी अकाउंट में आप एक साइड को ऐड करके दूसरी साइड लेस ही करते हो ना बेटा, टी अकाउंट में आप एक साइड को ऐड करके दूसरी साइड को लेस ही करते हो, तो उस तरह भी आप कर सकते हो कि जो ऐड करने वाली चीज़ें ऊपर लिखी फिर लेस करने वाली नीचे लिखी, तो आपके पास बैलेंसिंग फिगर ऑटोमेटिकली आ जाएगी। ये तरीका भी बिल्कुल सही है, एग्जामिनर ने इसी तरीके से किया हुआ है, राइट। तो ये आपकी खिदमत में मैंने ये क्वेश्चन सॉल्व कर दिया है। ये मैं सॉल्व जो शीट है, प्री पॉपुलेटेड की जो सॉल्व शीट है, ये भी आपकी खिदमत में पेश कर दूंगा, या आपको आपके ग्रुप पे ये हाजिर कर दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोगों ने ये समझ लिया होगा, कोई इतना मुश्किल काम नहीं था, कोई एबनॉर्मल। देखो ये रियल पास्ट पेपर है, सबसे रियल पास्ट पेपर है, बहुत क्लोज पास्ट पेपर है अभी का, और ये वही चीज़ें हैं इसमें जो प्यारे बच्चों आप लोगों ने अभी रिसेंटली रिसेंटली उसमें की थी, किसमें क्या कहते हैं, जो अभी कैश फ्लोज के जो क्वेश्चंस हैं और जो कैश फ्लो की क्लासेस थी उसमें से की हैं, ठीक है, राइट। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा, ये इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।